सो हेलो एवरीवन, तो आज के इस लेक्चर में हम लोग करेंगे साइंस का अपना तीसरा और आखिरी टॉपिक यानी कि बायोलॉजी। फिजिक्स हम लोग देख चुके हैं, केमिस्ट्री देख चुके हैं और बायोलॉजी इस सेक्शन में हम लोग कंप्लीट करके पूरे साइंस को वाइंड अप करने वाले हैं। और फिजिक्स और केमिस्ट्री जितना मैंने आपको करवाया है, you can test it, आप अपने प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को उठा सकते हो। मैं हंड्रेड परसेंट तो नहीं, बट हाँ नाइन्टी परसेंट की गारंटी तो ज़रूर ले सकता हूँ कि नाइन्टी परसेंट क्वेश्चन आप आराम से कर ले जाओगे। और अगर नाइन्टी परसेंट भी आप अटैम्प्ट कर ले जाते हो तो आराम से आप कट ऑफ जो है क्वालिफाई कर लोगे, अगर बाकी सेक्शन में भी थोड़ा आप ठीक परफॉर्मेंस कर देते हो। बाकी साइंस आपका स्कोरिंग सेक्शन होता है, बाकी जो जीके का सेक्शन है उसमें भी मैं आपका ठीक ठाक स्कोर करवा दूंगा, क्योंकि ये काफ़ी वास्ट है। आपको पता है इसमें हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी, ठीक है, करंट अफेयर्स, इकोनॉमिक्स, ये सारे टॉपिक्स आपके इंक्लूडेड है। करंट अफेयर्स के लिए आपको पता है महा पीडीएफ मिलेगी और वो आपके एग्जाम के लिए सफिशिएंट रहेगी। आपके दस जो क्वेश्चंस आते हैं करंट अफेयर्स के, अगर उसमें आप सात से आठ क्वेश्चन सही कर ले तो बहुत ज़्यादा आपको एडेड एडवांटेज मिलेगा। और मेरी पूरी कोशिश रहेगी कि मैं आपके महा पीडीएफ के through seven to eight question सही करवा दूँ। बाकी अगर मैं बात करूँ हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी की, तो ये जितना मैंने आपको करवाया है, पॉलिटी मैंने आपको लक्ष्मीकांत के थ्रू पढ़ा दिया है, सिर्फ एक एक दो आपके इंपॉर्टेंट चैप्टर्स बाकी हैं, जैसे पार्लियामेंट हो गया, ज्योग्राफी में भी एक दो और हिस्ट्री में बस एक लेक्चर मुझे लेना है। तो ये मैं आपका कंप्लीट करवा के उसके बाद मैं आप लोगों के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को सॉल्व कराऊंगा। और अगर आप इतना कर लेते हो तो जीके में यकीन मानिए, फिजिक्स फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी यानी कि साइंस में आप इतना करते जाओ जो मैं आपको करवा रहा हूँ। बाकी अगर मैं बात करूँ जीके के सेक्शन में, अगर आप इतना भी कर लेते हो, यानी कि जो मैंने लेक्चर्स डाले हैं उनको अगर आपने अभी तक नहीं देखा तो वन पॉइंट फाइव स्पीड पे लगा के देख सकते हो। और बाकी प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस के जो मैं आपको लेक्चर लूँगा, यानी कि एक्चुअल में जो प्रीवियस ईयर का पेपर होगा उसको मैं आपके सामने खोल के आपको कैसे अटेम्प्ट करना है पेपर को, वो भी मैं आपको सिखाऊंगा कि कैसे अगर आपको क्वेश्चंस नहीं आते हैं तो कैसे आपको अप्रोच लेना है। बाकी महा पीडीएफ आप लोगों को जैसे ही इस वीडियो में, जैसे मैंने पिछले वीडियो में टारगेट दिया था कि जैसे ही केमिस्ट्री वाले लेक्चर, फिजिक्स वाले लेक्चर में टू हंड्रेड लाइक्स कंप्लीट हो जाएंगे तो आपको बायोलॉजी का लेक्चर मिलेगा, आपने कंप्लीट कर दिया तो चलो इसमें भी टारगेट रखते हैं। इसमें जैसे ही थ्री हंड्रेड लाइक्स कंप्लीट हो जाते हैं आपको महा पीडीएफ का पूरा जो लेक्चर है मैं यहाँ पे आपको करवा दूंगा, पीडीएफ पे दे दूंगा एंड that's it, ठीक है। और अगर आप उसमें से सात आठ नंबर, मेरी पूरी कोशिश रहेगी कि मैं आपके सात आठ, क्योंकि पिछली बार का जो एग्ज़ाम हुआ था उसमें मैंने निकलवा दिए थे, ठीक है। मैं आ, मैंने एनडीए में छः सात और आपके जो उसका एग्ज़ाम हुआ था cds का उसमें सात आठ क्वेश्चंस जो है निकलवा दिए थे। तो इस बार भी मेरी वही आ, पूरी कोशिश रहेगी कि अगर सात से आठ क्वेश्चंस निकल आते हैं करंट अफेयर्स के, बहुत बहुत आपका बेनिफिशियल रहेगा। और वो मैं आपके ऐसे नहीं कि आपको मैं हज़ार करंट अफेयर्स देने वाला नहीं, कम ही करंट अफेयर्स होंगे और वो वन लाइनर के फॉर्म में होंगे। ऐसे नहीं कि एक करंट अफेयर उसके डिस्क्रिप्शन में पाँच छः चीज़ें लिखी नहीं, सिंपल वन लाइनर्स के फॉर्म में वो करंट अफेयर्स रहेंगे। अब ज़्यादा डीप में नहीं जाते हैं, बायोलॉजी में डीप में घुसते हैं, इसमें भी डीप में नहीं घुसेंगे, जो एग्जाम पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है। मैं बायोलॉजी का थोड़ा सा आपको ब्रेकआउट समझा देता हूँ फिजिक्स एंड केमिस्ट्री के कंपैरिजन में। फिजिक्स एंड केमिस्ट्री के कंपैरिजन में बायोलॉजी सेक्शन कम आता है, चाहे वो आपका एनडीए एग्जाम हो या फिर cds एग्जाम हो, ठीक है। मैं आपको बता दूं nda cds दोनों के प्रीवियस ईयर पेपर्स आपको सॉल्व कराऊंगा एक डेफिनेट टाइम पे, ठीक है। यानी कि डेफिनेट टाइम बोले तो जैसे कि ग्यारह बजे मैंने एनडीए का पेपर ले लिया और रात को आठ बजे आपका सी डी एस का, वो मैं आपको टाइम बता दूंगा। बट यहाँ पे अगर हम बात करूँ तो फिजिक्स केमिस्ट्री थोड़ा ज़्यादा वेटेज रखते हैं एज़ कंपेयर टू बायोलॉजी। तो इस वजह से बायोलॉजी में जो जो हमें जहाँ जहाँ से क्वेश्चन स्ट्राइक करता है, जैसे फॉर एग्जांपल जो सेल्स एंड टिश्यूज़ वाला टॉपिक है, ठीक है, फोटोसिंथेसिस वाला है, डिजीजेज वाला है, यहाँ से क्वेश्चंस बनते हैं, वो मैं आपको करवाने वाला हूँ। फिजिक्स केमिस्ट्री में फिर से बोलूँगा, ठीक है, अगर आप लेक्चर देख सकते हो देखो, नोट्स आप लोगों के परमार अकेडमी ऐप पे अवेलेबल हैं, वहाँ से आप उनको रिवाइज कर लेना एक बार, ठीक है। क्वेश्चंस आपको डायरेक्टली मिलेंगे, बाकी प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को हम सॉल्व कर लेंगे, बहुत कॉन्फिडेंस आपको देंगे। शुरू करते हैं अपना पहला टॉपिक, that is diseases. दो टाइप में इनको हम कैटेगराइज करेंगे, एक्यूट डिजीज़ और क्रोनिक डिजीज़, यानी एक्यूट रोग और क्रोनिक रोग। एक्यूट डिजीज़ वो होती हैं which last only for very short period, chronic वो होती हैं जो which last for very long time. जैसे फॉर एग्जांपल आपका जैसे कैंसर हो गया, तो कैंसर सालों तक चलता रहता है किसी किसी का, किसी का शॉर्ट स्पैन का भी होता है। और फॉर एग्जांपल जो आपका डायबिटीज़ है, काफ़ी लोगों का एकदम अर्ली एज में हो जाता है और आपका बुढ़ापे तक चलता है। डायबिटीज़ हो गया, टीबी हो गया, एंसेफेलाइटिस हो गया, ठीक है, ये सब जो है आपके क्रोनिक डिजीजेज होते हैं, यानी कि बहुत लॉन्ग टाइम तक लास्ट करते हैं। शॉर्ट पीरियड तक जैसे आपका खांसी जुकाम हो गया, कोल्ड कफ, टाइफॉइड, ये सारी जो एक्यूट डिजीज़ में आएंगे। सिंपल सा है, कोई बहुत आ, ऐसा नहीं रटने वाला चीज़ नहीं है यहाँ पे। कॉजेज ऑफ डिजीज़, अब डिजीज़ क्यों होती हैं, उसके कॉजेज़ क्या हैं, तो पैथोजेंस होते हैं जो डिजीज़ को कॉज करते हैं, जैसे वायरस, बैक्टीरिया, फंगाई, प्रोटोजोआ। आप कौन कौन सी डिजीजेस कॉज करते हैं वो अभी हम नीचे देखेंगे। पैथोजेंस को हिंदी में बोलते हैं रोगजनक। हेरिडिटरी और जेनेटिक डिसऑर्डर होते हैं। हेरिडिटरी और जेनेटिक डिसऑर्डर में एग्जाम्पल्स हो जाएंगे आपके डाउन सिंड्रोम, टर्नर सिंड्रोम। दो एग्जाम्पल आपका देखने हैं, यानी कि वंशानुगत जो आपकी डिसऑर्डर्स होते हैं, जो यानी, यानी कि आपको जीन्स के थ्रू मिले हैं अपने पेरेंट्स से, ठीक है, उनके उनको अपने पेरेंट्स से मिले होंगे, ठीक है, तो वो उसके एग्जाम्पल हैं डाउन सिंड्रोम और टर्नर सिंड्रोम। और एनवायरमेंटल पॉल्यूशन भी एक कॉज है डिजीज़ का। अब आते हैं इन्फेक्शियस डिजीज़ और नॉन इन्फेक्शियस डिजीज़ क्या होती है। इन्फेक्शियस वो होती हैं जो एक पर्सन से दूसरे पर्सन पे स्प्रेड हो जाती है, उनको हम इन्फेक्शियस बोलते हैं। और नॉन इन्फेक्शियस वो होती हैं जो एक पर्सन से दूसरे में यानी कॉन्टैक्ट के थ्रू स्प्रेड नहीं होती हैं। फॉर एग्जाम्पल इन्फेक्शियस में जैसे आपका कोविड नाइन्टीन हो गया है ना, तो क्या है, इन्फेक्शियस, यानी कि एक पर्सन से दूसरे पर्सन में जा सकता है। बाकी अगर नॉन इन्फेक्शियस में जैसे अर्थराइटिस हो गया, डायबिटीज़ हो गया, हार्ट अटैक, हार्ट डिजीज़ हो गया, तो ये आपका क्या है, एक पर्सन से दूसरे पर्सन पे नहीं होगा। सिंपल सा लॉजिक है, इसमें भी कोई रटने वाली चीज़ नहीं थी अभी। अब आएगी आपका डिफरेंट माइक्रो ऑर्गेनिज्म, विभिन्न प्रकार के सूक्ष्म जीव, जैसे सारस वायरस यानी कि serious acute respiratory syndrome virus, जिसकी वजह से आपको पता है कोविड भी इसी का ही एक, इसी यहीं से ओरिजिनेट हुआ है, मतलब कोविड का आप बोल सकते हो ये एक इसी वायरस की वजह से हुआ। और to be more specific SARS CoV two है ना, ये एग्जैक्ट वायरस है आपका। ट्रिपैनोसोमा की अगर बात करें, it is a protozoa, it causes sleeping sickness. ये एक, एक दूसरा माइक्रो ऑर्गेनिज्म है जिसकी वजह से स्लीपिंग सिकनेस होता है। अब स्लीपिंग सिकनेस जो है, आपने एक टर्म सुना होगा से से फ्लाइज, है ना, नहीं सुना तो सुन लो। ये कैरियर होता है किसका, स्लीपिंग सिकनेस का। ये माइक्रो ऑर्गेनिज्म है। अब माइक्रो ऑर्गेनिज्म खुद तो चल के जाएगा नहीं किसी के पास, उसको कैरी करके ले जाएगा कौन से से फ्लाइज, और इसकी वजह से क्या होगा, स्लीपिंग सिकनेस होगा। और ये एक तरह का प्रोटोजोआ है। अब तीसरा है हमारा staphylococcus bacteria, it causes acne, जो मुहासे हो जाते हैं वो इस बैक्टीरिया की वजह से होते हैं। रिंग वॉर्म, ये आपकी स्मॉल इंटेस्टाइन में प्रेजेंट होता है, छोटी आंत में, रिंग वॉर्म ध्यान रखना, राउंड वॉर्म नहीं है, राउंड वॉर्म एक डिजीज अभी हम देखेंगे जो, जो, जो कि फंगस की वजह से होती है। रिंग वॉर्म एक आपका माइक्रो ऑर्गेनिज्म है जो कि आपको आपका स्मॉल इंटेस्टाइन छोटी आंत में प्रेजेंट होता है। लेशमैनिया एक आपका अगला माइक्रो, माइक्रो ऑर्गेनिज्म है जो कि एक प्रोटोजोआ है एंड it causes काला आजार, और ये इसका कैरियर क्या है, सैंड फ्लाई, ठीक है, उसका है से से फ्लाइज स्लीपिंग सिकनेस, और इसका है सैंड फ्लाई काला आजार का, जो कि लेशमैनिया प्रोटोजोआ की वजह से होता है। That's it. दो ये आप रट लेना, ट्रिपैनोसोमा वाला और लेशमैनिया वाला सुपर इंपॉर्टेंट है, और रिंग वॉर्म आपका स्मॉल इंटेस्टाइन में होता है ये, ठीक है, ये दोनों काफ़ी सुपर इंपॉर्टेंट है, बार बार रिपीट होकर आपके एग्जाम में आते हैं। बात करते हैं यहाँ पे एजेंट्स लिखे हो, यहाँ पे डिजीज, वायरस की वजह से कौन कौन सी डिजीज, बैक्टीरिया की वजह से कौन कौन सी डिजीज, फंगाई की वजह से कौन कौन सी डिजीज, प्रोटोजोआ और वॉर्म की वजह से कौन कौन से यहाँ पे होते हैं। तो वायरस की वजह से आपका हो गया कॉमन कोल्ड, इन्फ्लुएंजा, मीजल्स यानी खसरा, chicken pox, AIDS, hepatitis B. Bacteria की वजह से आपका cholera, typhoid, TB, tetanus, anthrax, food poisoning. Fungus की वजह से आपका स्किन इन्फेक्शन, बाल्डनेस यानी गंजापन हो गया, और आपका जो भी मैंने बताया राउंड वॉर्म, ये भी आपका फंगस की वजह से होता है। प्रोटोजोआ, प्रोटोजोआ की बात करें, मलेरिया, काला आजार, कौन सा भी मलेरिया के लिए एग्जैक्टली रिस्पॉन्सिबल है अभी हम देखेंगे। काला आजार का भी हम देख चुके हैं कौन सा यहाँ पे प्रोटोजोआ रिस्पॉन्सिबल है आपका लेशमैनिया, ठीक है, ये आपको पता होना चाहिए। फिर स्लीपिंग सिकनेस में हमने देख लिया ट्रिपैनोसोमा है, और डिसेंट्री आपका। वॉर्म में बात करें, वॉर्म आपका इंटेस्टाइनल फंक्शन को जो है इफेक्ट करता है। अभी आते हैं एंटीबा-, एंटीबायोटिक्स पे। तो बैक्टीरियाज के ब्लॉक करने के, देखो एंटीबायोटिक्स क्या है, ये आपका डिजीज़ को रोकने के लिए सिंपल। अब कौन सी disease, those diseases which are caused by bacteria and they do not work against virus. Reason being, CDS में क्वेश्चन पूछा जा चुका है। क्या होता है यहाँ पे मैंने लिखा है they block bacteria to make a cell wall. ये सिर्फ बैक्टीरिया के खिलाफ ही एप्लीकेबल यानी बैक्टीरिया के खिलाफ ही ये लड़ सकते हैं। क्यों? क्योंकि जो बैक्टीरिया सेल वॉल बनाती है उसको ये ब्लॉक कर देते हैं। अब क्योंकि वायरस सेल वॉल बनाता ही नहीं है तो ब्लॉक किसको करेंगे, तो इस वजह से ये वायरस के खिलाफ जो है वर्क नहीं करते हैं। डायरेक्टली सीडीएस में क्वेश्चन पूछा था, ठीक है। एंटीबायोटिक्स वायरस के विरुद्ध कारगर नहीं है। फर्स्ट एंटीबायोटिक जो डिस्कवर हुई थी that was penicillin by Alexander Fleming. Alright, means of, और देखिए बहुत सारे स्टूडेंट्स यहाँ पे नोट्स को लेके परेशान रहते हैं, फिर से बता दूं ये नोट्स आपको परमार अकेडमी ऐप पे मिल जाएंगे, ठीक है। और इन नोट्स बनाने में बहुत मेहनत लगी, इस वजह से इनको यूज़ करना है आपको effectively. Means of spread of infectious disease, तो कौन कौन से मीन्स है जिनसे आपके इन्फेक्शियस डिजीज़ जो डिजीजेज होती हैं वो स्प्रेड हो सकती हैं। पहला है हमारा थ्रू एयर, हवा के through, TB, pneumonia, common cold आपके एयर के थ्रू होती हैं। वाटर बॉर्न डिजीजेज में आती हैं आपकी कॉलरा, अमीबिक डिसेंट्री, आपको ऑप्शन दे देगा which of the following is not a water borne disease, ठीक है। तो पता होना चाहिए वाटर की वजह से कौन सा होता है, तो कॉलरा हो गया आपका, अमीबिक डिसेंट्री हो गया। फिर वेक्टर्स की अगर हम बात करें, यानी कि जो डिजीज़ कैरी करते हैं, malaria, dengue, yellow fever, through sexual contact. तो सेक्सुअल कॉन्टैक्ट की वजह से होते हैं आपके साइफिलिस, एड्स, ठीक है। अब एड्स के बारे में थोड़ा सा डीप में पढ़ लेते हैं बिकॉज ये इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम पर्सपेक्टिव से। तो एड्स का फुल फॉर्म होता है एक्वायर्ड इम्यूनो डिफिशियंसी सिंड्रोम। ये एक वायरस की वजह से बीमारी होती है और उस वायरस का नाम है H I V, human immuno deficiency virus, और ये एक तरह का रेट्रोवायरस है। रेट्रोवायरस का मतलब क्या होता है? तो ज़्यादातर जो आपके वायरसेस होते हैं वो आपके, उनका जो जेनेटिक मटेरियल होता है वो डीएनए का बना होता है, लेकिन जिन वायरसेस का जेनेटिक मटेरियल डीएनए का ना बन के आरएनए का बना होता है उनको हम रेट्रोवायरस बोलते हैं। R for RNA and R for retrovirus, simple ऐसे याद रखना है। मेथड ऑफ ट्रांसमिशन, कैसे ट्रांसमिट होता है एड्स? ये सेक्सुअल कॉन्टैक्ट के थ्रू ट्रांसमिट हो सकता है, blood transfusion, use of infected needle and from mother to baby. ये आपके मेथड्स हैं ट्रांसफर, ट्रांसफर होने के from one person to another. इसका डिटेक्शन का क्या मेथड है? एलिसा टेस्ट इसके लिए होता है। कौन सा टेस्ट? एलिसा टेस्ट, अगर आपको एड्स को डिटेक्ट करना है तो, ठीक है। अब आते हैं organ specific and tissue specific manifestations पे, ठीक है। ये क्या है? Microbes which enter through nose go to lungs, यानी कि डायरेक्टली जो है आपके ऑर्गन के थ्रू जो ट्रांसफर होते हैं माइक्रोब्स, उनकी बात हो रही है। तो microbes which enter through nose, nose के थ्रू डायरेक्टली लंग्स में जाते हैं। Example bacteria which causes TB of lungs. तो जो वो बैक्टीरिया, अभी हम देखेंगे कौन सा बैक्टीरिया, माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस, तो वो bacteria directly from nose to lungs में जाते हैं, ठीक है, और वो टीबी कॉज करते हैं, हिंदी में बोलते हैं तपेदिक, ठीक है। इसको हम वाइट प्लेग के नाम से भी जानते हैं, ठीक है, वाइट प्लेग। अगला है हमारा microbes which enter through mouth stay in the gut. ये डायरेक्टली नोज से लंग्स में घुसे, ये माउथ से आपके गट या फिर लिवर में घुसते हैं। एंड एग्जाम्पल है बैक्टीरिया विच कॉजेज टाइफॉइड। वो बैक्टीरिया जो टाइफॉइड कॉज करता है गट में, वो जो है ये ऐसा माइक्रोब है जो कि मुंह से डायरेक्टली आपके गट या फिर लिवर में जाता है। एग्जाम्पल दूसरा आपका बैक्टीरिया विच कॉजेज जॉन्डिस, ये जो है आपका लीवर को अफेक्ट करता है। टाइफॉइड आपका गट को अफेक्ट करेगा। जॉन्डिस आपसे ऐसे पूछ सकता है कि jaundice affects which organ of our body, so it is our largest organ of our largest sorry largest gland of our body, liver. Largest organ कौन सा होता है हमारी बॉडी का? स्किन, ठीक है। Virus which cause cause Japanese encephalitis, that is brain fever, enters through mosquito bite and infects the brain. ये आपने नाम काफ़ी सुना होगा जापानीज एंसेफेलाइटिस। बिहार में काफ़ी इफेक्ट किया था और बहुत सारे बच्चों की, छोटे बच्चों की डेथ हुई थी इस जापानीज एंसेफेलाइटिस की वजह से। तो ये वायरस की वजह से एक बीमारी होती है जो हमारे ब्रेन को इफेक्ट करती है, Japanese encephalitis. Vaccine of small pox किसने डिस्कवर की थी? एडवर्ड जेनर ने। और पोलियो की वैक्सीन डिस्कवर की थी जोनास साल्क ने। ये आपको याद होना चाहिए। फिर आते हैं हम डिजीज़, फिर यहाँ पे डिजीज़ लिखी हुई है, पैथोजेंस और कैरियर, ये देख लेते हैं। तो मलेरिया एक प्रोटोजोआ की वजह से डिजीज़ होती है और इसका जो कैरियर होता है that is female anopheles mosquito. और इसका आपको ये पता होना चाहिए कि मलेरिया को ट्रीट करने के लिए आपसे कभी भी पूछ लेता है कि किस ट्री की बार्क यानी छाल की आवश्यकता होती है, तो ये सिंचोना ट्री होता है, ठीक है।
ठीक है, इसकी हमें बार्क से जो है मलेरिया को ट्रीट किया जाता है। टाइफॉइड की अगर हम बात करें, ये बैक्टीरिया की वजह से होती है और इसका आपका सैल्मोनेला टाइफाई इसका पैथोजन है और इसका कैरियर आपका सैल्मोनेला टाइफाई, ठीक है। एड्स की अगर हम बात करें तो एड्स अभी हम लोग देख चुके हैं, इसका जो पैथोजन होता है वो वायरस होता है, ठीक है। कैरियर कुछ नहीं, कैरियर हमने देख लिया था कैसे इसको from one person to second person कैसे ये कैरी होता है वो हमने देख चुका है, ठीक है। डेंगू की बात करें, ये वायरस की वजह से होता है एंड इसका कैरियर है फीमेल एडीज एजिप्टी मस्कीटो, जैसे हमने उसमें देखा था मलेरिया में फीमेल एनोफिलीज मस्कीटो होता है, वैसे ही डेंगू में हमारा फीमेल एडीज एजिप्टी मस्कीटो होता है, ठीक है। और यही जो आपका मस्कीटो होता है ये जीका वायरस के लिए भी रिस्पॉन्सिबल होता है, ठीक है। बात करें अगर हम वॉर्म्स ने जीका वायरस का कैरियर होता है, फिर अगर हम बात करें वॉर्म्स की तो वॉर्म्स इन इंटेस्टाइन, काला आजार हम लोग देख चुके हैं लेशमैनिया प्रोटोजोआ की वजह से होता है और इसका कैरियर सैंड फ्लाई होता है। सार्स की बात करें, आपको यहाँ पे कट करके वायरस कर लेना, ठीक है। स्वाइन फ्लू और कैसे कैरी होगा, carrier from from one person to another हो सकता है, जैसे कि हमारा कोविड होता है, ठीक है, खांसने से छींकने से ऐसे आपका स्प्रेड हो जाता है। कैरियर मतलब सिंपल क्या होता है, कौन एक पर्सन से दूसरे पर्सन पे कैरी करेगा, ठीक है। स्वाइन फ्लू की अगर हम बात करें, वायरस होता है, वायरस कौन सा होता है, ये H one N one virus होता है, पिग और ह्यूमन दोनों इसके कैरियर होते हैं। बर्ड फ्लू की अगर हम बात करें, एच फाइव एन वन इसके लिए रिस्पॉन्सिबल होता है और बर्ड्स इसकी कैरियर होती हैं। टीबी जिसको तपेदिक बोलते हैं, बैक्टीरिया इसके लिए रिस्पॉन्सिबल होता है और इसका बैक्टीरिया का नाम है माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस। तो यहाँ पे वो अपना अगला चैप्टर स्टार्ट करते हैं, that is reproduction. Reproduction यानी कि प्रजनन आप बोल सकते हो, दो तरह का होता है, यानी कि सिंपल है कि जो हमारी ह्यूमन स्पीसीज या फिर प्लांट्स की स्पीशीज़, एनिमल की स्पीशीज़ जो आगे बढ़ रही है, that is due to reproduction. अब रिप्रोडक्शन दो तरह का होता है, यानी कि जहाँ पे एक फॉर्म लिविंग फॉर्म जो है दूसरे सेम सिमिलर लिविंग फॉर्म को जन्म देता है तो उसे हम रिप्रोडक्शन बोलते हैं। रिप्रोडक्शन जो है दो तरह का हो सकता है, एसेक्सुअल एंड सेक्सुअल। सेक्सुअल वो होता है जहाँ पे मेल और फीमेल पार्ट मिलते हैं और न्यू ऑफस्प्रिंग बनते हैं, जैसे ह्यूमन, हम ह्यूमंस के केस में होता है, ठीक है, आपके जो काफ़ी प्लांट्स के केस में होता है। बट एसेक्सुअल जो रिप्रोडक्शन होता है उसमें दो लोगों की ज़रूरत नहीं होती, सिंपल सी बात है, मेल फीमेल पार्ट की ज़रूरत नहीं है, एक ही काफ़ी है, ठीक है, और एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन हो जाता है। एसेक्सुअल कई तरह का होता है, binary fission, multiple fission, fragmentation, budding और रीजनरेशन, और एक और है देखेंगे वेजिटेटिव प्रोपोगेशन, ठीक है। ये पांच तरीके के होते हैं, बाकी हम देख लेते हैं कि क्या क्या इनमें डिफरेंस है, कैसे ये आपस में अलग है। तो बाइनरी फिजन होता है यूनिसेलुलर सिर्फ ऑर्गेनिज्म है। यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म ऑर्गेनिज्म मतलब वो ऑर्गेनिज्म जो एक, एक, एक तरह की सेल से बने हों। मल्टीपल फिजन ये भी यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म में होते हैं। अब दोनों में अंतर क्या है बाइनरी फिजन और मल्टीपल फिजन में, नाम में ही अंतर छिपा हुआ है। यहाँ पे क्या है कि एक जो लिविंग, एक जो ऑर्गेनिज्म है, एक ऑर्गेनिज्म दो कंप्लीट ऑर्गेनिजम्स में डेवलप होता है। जैसे अमीबा है, ये अमीबा है, ये दो कंप्लीट अमीबा में इसका पूरा प्रोसेस होता है। जैसे ये अमीबा है, ठीक है, इसका न्यूक्लियस है। फिर धीरे धीरे जो इसका अंदर का न्यूक्लियस है ये एक्सपैंड होना चालू होगा, ऐसे ऐसे फैलना चालू होगा। फिर धीरे धीरे ये आपस ये जो है न्यूक्लियस ये जो है कुछ इस प्रकार हो जाएंगे और बस टूटने के कगार में आ जाएंगे, और फिर जो है ये पूरा टूट जाएगा और ये एक अलग अमीबा बन जाएगा और ये एक अलग अमीबा बन जाएगा, ठीक है। तो यानी कि एक अमीबा से दो अमीबा बन गए, यहाँ पे किसी दूसरे अमीबा की ज़रूरत नहीं पड़ी, इसी वजह से इसको हमने एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन बोला, और because एक से दो बने इस वजह से हमने इसको बाइनरी फिजन बोला। और ये सिर्फ यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म में ही देखने को मिलता है, जैसे अमीबा, बैक्टीरिया और प्रोटोजोआ। मल्टीपल फिजन में क्या होता है, एक ऑर्गेनिज्म, ये भी यूनिसेलुलर में ही होता है, एक ऑर्गेनिज्म मल्टीपल ऑर्गेनिज्म को जो है जन्म देता है। जैसे आपका प्लाज्मोडियम है, प्लाज्मोडियम में क्या होता है, ये जैसे एक ये है, ठीक है, प्लाज्मोडियम है, इसमें क्या है बहुत सारे जो है ये एक लेयर डेवलप कर लेता है अपने अराउंड और काफ़ी सारे प्लाज्मोडियम डेवलप कर देता है। फिर ये लेयर फटती है, एक तरह से बोल सकते हैं हटती है, और काफ़ी सारे नए प्लाज्मोडियम जो जन्म लेते हैं। तो क्योंकि काफ़ी सारे लेते हैं, that is why it is called multiple fission. Examples important होते हैं बाइनरी फिजन के examples amoeba, bacteria, protozoa. Multiple fission के प्लाज्मोडियम। बहुत ज़्यादा शिद्दत से रटने की ज़रूरत नहीं है, बट इतना तो देख लो कि ताकि ऑप्शन एलिमिनेट हो जाए। जो शिद्दत से रटने की ज़रूरत होगी मैं आपको बता दूंगा। फ्रैगमेंटेशन की बात करें, मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म में होता है, फॉर एग्जांपल स्पायरोगैरा। इसमें भी क्या होगा कि एक स्पायरोगैरा दो डिफरेंट स्पायरोगैरा में जो है जन्म लेगा, बनेगा। अब जैसे कि फॉर एग्जांपल ये स्पायरोगैरा है, ठीक है, ये जो है स्पायरोगैरा दो बन गए, ठीक है। अब इसमें बाइनरी फिजन से अलग कैसे है, यहाँ बाइनरी फिजन में भी दो बन रहे थे। पहला अंतर तो ये है कि सिर्फ यूनिसेलुलर में हो सकता है और ये मल्टीसेलुलर में फ्रैगमेंटेशन। और दूसरा अंतर ये है कि बाइनरी फिजन जब हो रहा था तो एक अमीबा दो कंप्लीट अमीबा में बन रहा था, बट यहाँ पे फ्रैगमेंटेशन में एक स्पायरोगैरा दो कंप्लीट स्पायरोगैरा में नहीं डेवलप होगा। ये पहले इनकम्प्लीट स्पायरोगैरा होंगे दोनों और फिर फर्दर ये कंप्लीट बनेंगे, ठीक है। तो इस चीज़ का ध्यान रखना, ये जब बनते हैं तो ये इनकम्प्लीट होते हैं एक से दो, और अमीबा जो हमने बाइनरी फिजन वाला केस देखा वहाँ पे कंप्लीट होते हैं। अगला आते हैं बडिंग, ये भी आपका मल्टीसेलुलर ऑर्गेनिज्म में होता है। एग्जाम्पल हाइड्रा एंड ईस्ट, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसके दोनों एग्जाम्पल्स रट के रखिएगा। जैसे हाइड्रा में बडिंग होता क्या है, जैसे ये हाइड्रा है, ठीक है, यहाँ होगा क्या, एक छोटा सा बड डेवलप हो जाएगा, एक छोटा सा बड ऐसे डेवलप हो जाएगा। ये बड जो है धीरे धीरे बड़ा होता जाएगा, बड़ा होता जाएगा, बड़ा होता जाएगा, और ये जो है एक टाइम आएगा कि इसे टूट जाएगा और एक कंप्लीट हाइड्रा में डेवलप हो जाएगा, एक कंप्लीट ईस्ट में डेवलप हो जाएगा, ठीक है। इसको बोलते हैं बडिंग। क्या यहाँ पे किसी और की जरूरत पड़ी? नहीं, एक हाइड्रा ने दूसरा हाइड्रा को बना दिया, एक इसने दूसरे ईस्ट को बना दिया। Regeneration, existing cells undergo cell division to make new cells by changing their form. तो यहाँ पे कीवर्ड है सेल डिवीजन, यहाँ पे सेल डिवीजन के थ्रू है, एग्जिस्टिंग जो सेल, सेल्स हैं उनमें सेल डिवीजन होता है और उसके थ्रू जो है एक नया ऑर्गेनिज्म रीजनरेट होता है, and that is what is called regeneration. Example इसका प्लेनेरिया है, फॉर एग्जांपल जैसे प्लेनेरिया हो गया हमारा, ये कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिज्म में मिसिंग होता है। क्यों मिसिंग होता है अभी हम देखते हैं।
ये प्लानेरिया, इसको अगर मान लो कि आप तीन डिफरेंट पार्ट्स में आप इसको डिवाइड कर देते हो, काट देते हो, तो ये इसका ऊपर का पार्ट, ये मिडिल का पार्ट और ये नीचे का पार्ट मान सकते हैं। तो ये अपने आप में ही जो ऊपर का पार्ट ही कंप्लीट प्लानेरिया में डेवलप हो जाएगा, ये चाहे तो पूरे कंप्लीट प्लेनेरिया में डेवलप हो जाएगा और ये भी अपने कंप्लीट प्लेनेरिया में डेवलप हो जाएगा। क्यों? बिकॉज यहाँ पे एक ही तरह की यहाँ पे आपको सेल्स देखने को मिलेंगी और इसी वजह से, क्योंकि एक ही तरह की सेल्स देखने को मिलेंगी और तभी ये एक पार्ट दूसरे पूरे पार्ट में पूरा प्लेनेरिया बना सकता है, इसी वजह से कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिज्म में ये आपको मिसिंग मिलेगा। जैसे फॉर एग्जांपल हमारी बिल्ली हो गई, कुत्ते हो गए, ठीक है, तो उसमें क्या होगा, फॉर एग्जांपल एक बिल्ली का आप पूंछ काट दोगे तो वो क्या कंप्लीट बिल्ली बन जाएगी क्या? नहीं, बिकॉज वो एक कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिज्म है, उसका हर ऑर्गन डिफरेंट डिफरेंट तरह की सेल से बना है। किडनी अलग तरह, जैसे हम ह्यूमंस को ले, हमारी किडनी अलग तरह से सेल से बना है, लीवर अलग तरह से, हार्ट अलग तरह की सेल से बना है, तो इसी वजह से वो कंप्लीट में डेवलप नहीं हो सकता। That is why it is missing in complex organisms. पांचवा अपना मेथड देखते हैं, ये पांचवा तो यही है, छठवां हो गई हमारा वेजिटेटिव प्रोपोगेशन। वेजिटेटिव प्रोपोगेशन क्या होता है? ये दो तरह का होता है, आर्टिफिशियल और नेचुरल। अब ये क्या होता है वेजिटेटिव प्रोपोगेशन? देखो पहले तो ये तीन तरह का होता है, आर्टिफिशियल वाला। तो देखो सबसे पहले तो हम यही समझ लेते हैं वेजिटेटिव प्रोपोगेशन होता क्या है। तो आप देखो पहली बात तो ये प्रोपोगेशन, ये जो मेथड ऑफ रिप्रोडक्शन है वो किसमें होगा? प्लांट्स में होगा, नाम से ही समझ में आ रहा है। अब हम प्लांट्स को लगाते हैं तो हमें सीड लगाना होता है, ठीक है, या फिर हम कहीं से जैसे कि स्टेम काट के ला वो लगाए, ठीक है, मेनली हम सीड को लगाते हैं। तो अगर हम सीड को लगाते हैं तो वो तो एक नॉर्मल मेथड हो गया प्लांट्स को ग्रो करने का। बाकी अगर हम अलग दूसरे मेथड से करते हैं that is called vegetative propagation. कौन कौन से अलग मेथड होते हैं उनको दो कैटेगरी में हमने बांटा, आर्टिफिशियल, नेचुरल। जैसे कि फॉर एग्जांपल आपने एक बैरन लैंड अगर देखी होगी, यानी कि खाली एक ज़मीन पड़ी, वहाँ पे जब बारिश के समय में वो घास उगाती है, फिर डिफरेंट तरह के प्लांट्स उगाते हैं। क्यों? बिकॉज पहले से वहाँ कोई स्टेम पड़ी होगी और वो अपने आप में वो जो है प्रोपोगेट कर गई, यानी कि वहाँ पे नेचुरल वेजिटेटिव प्रोपोगेशन हो गया। आर्टिफिशियल जहाँ पे ह्यूमंस का इन्वॉल्वमेंट होता है, कटिंग, लेयरिंग और ग्राफ्टिंग, तीन तरह मैंने इसको डिवाइड किया। कटिंग जैसे कि आप मनी प्लांट इसका सबसे बेस्ट एग्जांपल है। मनी प्लांट का आपने बेल देखा होगा, अगर आपके घर में भी लगा होगा तो आपने बहुत ज़्यादा चांसेस है कि कहीं से आप उसको तोड़ के लाए होंगे और अपने घर में लगाया होगा आपने उसको, ठीक है। तो वहाँ पर क्या हुआ, क्या आपने सीड लगाया? क्या आपने सीड लगाया? नहीं। क्या वहाँ पे कोई आ, अभी हम देखेंगे जैसे होगा प्लांट्स में भी रिप्रोडक्शन होगा, तो क्या वहाँ पे आ, ऐसा हुआ क्या कि मेल पार्ट ऑफ प्लांट या फिर फीमेल पार्ट ऑफ प्लांट से मिला, ऐसा कुछ हुआ? नहीं हुआ। तो यहाँ पे सिंपल हमने काटा, कट किया और लगा दिया और एक नए मनी प्लांट का बेल हमें मिल, मनी प्लांट का पेड़ हमें मिल गया। तो that is called cutting. Layering क्या होता है? लेयरिंग जैसे कि फॉर एग्जांपल जैसे ये लेमन वाले में केस में होता है, लेमन के पेड़ में होता है कि जैसे कि ये कोई आपका पेड़ है, ठीक है, इसके स्टेम को हम एक्सटेंड करेंगे, सॉइल में क्या करेंगे, इसको गाड़ देंगे, ठीक है, और ये धीरे धीरे ये एक, एक अपना अलग प्लांट डेवलप हो जाएगा और फिर इस, इसको हम बीच से काट देंगे और ये एक अलग प्लांट और ये एक अलग प्लांट, इसको बोलते हैं लेयरिंग। ग्राफ्टिंग की बात करें, जैसे फॉर एग्जाम्पल रोज़, ठीक है, गुलाब का पेड़। तो ग्राफ्टिंग में क्या करते हैं, हम दो स्टेम्स को आपस में बांध देते हैं। जैसे आपने ये पिंक रोज़ है, ये रेड रोज़ है, ठीक है, तो आपने इसको दोनों को बांध दिया, हो सकता है आपको यहाँ पे येलो रोज़ मिल जाए, ठीक है। तो ये होता है आपका ग्राफ्टिंग। टिश्यू कल्चर क्या होता है? साइंटिफिक मेथड, ये थोड़ा इंपॉर्टेंट है। साइंटिफिक मेथड, ये कीवर्ड है, scientific method of artificial vegetative propagation. तो आर्टिफिशियल वेजिटेटिव प्रोपोगेशन हमने देखे कटिंग, लेयरिंग और ग्राफ्टिंग। सिंपल थे, इसमें क्या कोई साइंटिफिक मेथड लग रहा था? नहीं, बहुत सिंपल थे। लेकिन जो साइंटिफिक मेथड से होता है that is called tissue culture. होता क्या है, यहाँ पे प्लांट को की पत्ती के फिर टिश्यूज जो हम लेंगे थोड़े थोड़े, उसको एक केमिकल में डालेंगे, उनको ग्रो करवाएंगे, फिर एक अलग तरह के केमिकल्स में डालेंगे और ग्रो करवाएंगे, फिर सॉइल्स में। तो ये जो है पूरा साइंटिफिक मेथड होता है जो हमें जानने की जरूरत नहीं है, बस इतना पता होना चाहिए scientific method of artificial vegetative propagation is called tissue culture. तो यहाँ पे हमारा जो एसेक्सुअल मेथड ऑफ रिप्रोडक्शन है वो होता है ख़त्म, और यहाँ से अब हमारा चालू होगा सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। एसेक्सुअल आप समझिए क्या होता है, जहाँ पे मेल फीमेल पार्ट की ज़रूरत नहीं पड़ती। सेक्सुअल वो होता है जहाँ पे आपको मेल और फीमेल की ज़रूरत पड़ती है। तो अब सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में दो कैटेगरी में हम लोग पढ़ेंगे, प्लांट्स का अलग से और एनिमल्स का अलग से। पहले प्लांट्स का और फिर एनिमल्स का। प्लांट्स का एनिमल के कंपैरिजन में ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा आपके एग्जाम पर्सपेक्टिव से, ठीक है। बेसिक कॉन्सेप्ट समझ लेते हैं सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में जो वर्क करता है, इसमें male plus female new organism को रिप्रोड्यूस करते हैं। मेल सेक्स सेल्स होते हैं, ठीक है, जिनको हम मेल गैमेट बोलते हैं। फीमेल सेक्स सेल होती हैं जिनको हम फीमेल गैमेट बोलते हैं। ये दोनों फर्टिलाइज्ड एग बनाते हैं जिसको हम जाइगोट बोलते हैं, और फिर जो जाइगोट है ये फिर एक नए ऑर्गेनिज्म में डेवलप होता है। बेसिक सा कॉन्सेप्ट इसमें सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में ये वर्क करता है। अब हम देखते हैं सेक्सुअल रिप्रोडक्शन इन प्लांट्स कैसे होता है। तो ये तो जो चीज़ लिखी हुई है ये आपको रटनी है एकदम, ठीक है। अब रटोगे ऐसे नहीं, मैं आपको पूरा समझा समझा दूंगा, आराम से रट जाएगा आपको। तो सबसे पहले जो यहाँ पे फिगर मैंने डाल रखा है उस पर आते हैं और फिगर के थ्रू मैं आपको समझाता हूँ, उसके बाद हम लोग बैक टू इसमें आएंगे ताकि फिर आसानी से आपको चीज़ें याद हो जाएंगी। वो आपके एग्जाम पर्सपेक्टिव से आपको चीज़ें रटनी है। आप समझ लेते हैं चीज़ों को, इस फ्लावर में कैसे रिप्रोडक्शन होता है। तो फ्लावर का एक मेल पार्ट होता है और एक फीमेल पार्ट होता है, male part and female part. Male part को हम स्टेमन बोलते हैं, फीमेल पार्ट को हम पिस्टल बोलते हैं। अब ये स्टेमन किसका बना होता है, पिस्टल किसका बना होता है। तो यहाँ पे आप जो देख पा रहे हैं ये ये इसको हम एंथर बोलते हैं, ठीक है। और एंथर में ही आपको मिलेंगे क्या, पॉलन ग्रेन्स, ठीक है। पॉलन ग्रेन्स होते हैं एंथर में, पॉलन ग्रेन्स होते हैं। अभी रुकिएगा ध्यान से, बस जो मैं बोल रहा हूँ सुनते रहिएगा। ये एंथर हुआ, ठीक है। ये जो एंथर जिसमें लगा हुआ है ये आपका फिलामेंट, ये जिसमें लगा हुआ है अटैच्ड है, ठीक है, ये है आपका फिलामेंट। तो anther plus filament is called stamen which is the male part of flower. अब ये जो पॉलन ग्रेन्स हैं ये जाएंगे फीमेल पार्ट के पास, ठीक है। ये फीमेल पार्ट है आपका पिस्टल, जो कि बनता है स्टिग्मा। ये जो टॉप का पार्ट होता है स्टिग्मा, जो कि स्टिकी पार्ट होता है। अभी स्टिकी क्यों होता है अभी आप समझ जाओगे। स्टिकी होता है जिसमें ये अटैच होते हैं, that is called style. जो स्टाइल से खड़ा हुआ है बहुत, उसको हम स्टाइल बोलेंगे। और जहाँ पे पूरा रिप्रोडक्शन का प्रोसेस होता है उसको हम ओवरी बोलते हैं। रिप्रोडक्शन का जो प्रोसेस होता है पूरा वो ओवरी में होता है, and that is a part of female part of the plant. अभी पॉलन ग्रेन्स, अब ह्यूमन से अगर आप कनेक्ट कर सकते हैं कैसे कैसे होता है, तो अगर आपको पता है तो आप इसको आसानी से आप ये भी कनेक्ट कर ले जाओगे, नहीं भी है पता है तो भी कनेक्ट कर ले जाओगे। देखो पॉलन ग्रेन्स क्या है, मेल पार्ट है, ठीक है। ये उड़ के जाएंगे किसके पास, इसके पास। अब ये जो उड़ के जाएंगे ना, इसको पॉलिनेशन बोलते हैं। अभी पॉलिनेशन भी अपने आप में एक अलग टॉपिक, टॉपिक तो नहीं है, अभी छोटा सा पार्ट है जो कि अभी हम देख लेंगे। तो इसको हम पॉलिनेशन बोलते हैं। ये पॉलिनेशन कई प्रकार से हो सकता है, चलो अभी मैं बता देता हूँ। एक तो होता है सेल्फ पॉलिनेशन। पहले तो पॉलिनेशन दो प्रकार का, एक होता है आपका सेल्फ पॉलिनेशन, दूसरा होता है क्रॉस पॉलिनेशन, ठीक है। सेल्फ पॉलिनेशन में क्या होता है, पहला बात तो ये है कि एक कई सारे प्लांट ऐसे होते हैं जिनमें सिर्फ मेल पार्ट है या फिर सिर्फ फीमेल पार्ट है, ठीक है, सिर्फ मेल या फिर सिर्फ फीमेल, ठीक है। कई सारे प्लांट होते हैं जिनमें दोनों होता है, ठीक। अब सेल्फ पॉलिनेशन क्या होता है, अगर ये मेल पार्ट अपने ही फीमेल पार्ट के पास जाए तो उसको सेल्फ पॉलिनेशन बोलेंगे। क्रॉस पॉलिनेशन वो होता है अगर एक का मेल पार्ट दूसरे प्लांट के उड़ के पहुंच जाए दूसरे वाले के पास, that is called self and cross. अभी जिससे उड़ता है, जिसके थ्रू कैरी होता है, उसको मैंने बोला, बोला पॉलिनेशन। अभी पॉलिनेशन कई तरह का होता है, जैसे विंड के थ्रू कैरी हो सकता है, बर्ड्स के थ्रू कैरी हो सकता है, ठीक है, इंसेक्ट्स के थ्रू कैरी हो सकता है, कई जैसे कि हवा चली और ये उड़ के यहाँ पहुंच गए, ठीक है। अब जो विंड के थ्रू जो होता है कैरी, उसको हम बोलते हैं एनिमोफिली। जो आपका बर्ड्स के थ्रू होता है that is called ornithophily, ठीक है, ऑर्निथोफिली। एंड इंसेक्ट्स के थ्रू जो होता है वो that is called entomophily, ठीक है, ये आपको पता होना चाहिए। अब मैंने आपको बोला ये विंड्स के थ्रू, जैसे मान लो उड़ के गया यहाँ पे, अब ऐसे तो अगर उसको अब यहाँ विंड के थ्रू गया, ठीक है, ये स्टिकी होता है, इसीलिए ही स्टिकी होता है ताकि यहाँ पे स्टे कर सके। जब यहाँ पे चिपकेगा तभी तो अंदर जाएगा और पूरा उसका पूरा रिप्रोडक्शन का प्रोसेस होगा अंदर, कहाँ पे, ओवरी में। तो इसी वजह से ये स्टिकी होता है। आप समझ गए क्यों स्टिकी होता है, ठीक है। मेल पार्ट आप समझ गए, फीमेल पार्ट समझ गए। मेल होता है स्टेमन और फीमेल होता है पिस्टल। स्टेमन बना होता है एंथर और फिलामेंट का ये, और आपका जो फीमेल होता है पिस्टल वो बना होता है स्टिग्मा, स्टाइल और ओवरी, तीन चीज़ों का। अभी यहाँ पे स्टिक हुआ एंथर, ठीक है, और यहाँ पे आपके सॉरी पॉलन ग्रेन्स एंथर पे हैं और पॉलन ग्रेन्स यहाँ पे आए, स्टिक हुए, अंदर गए, ठीक है। यहाँ पे पूरा होगा रिप्रोडक्शन, ठीक है। यहाँ पे ओव्यूल्स, ओव्यूल्स मौजूद होंगे ऐसे छोटे छोटे छोटे, ठीक है। ये डेवलप हो जाएंगे सीड्स में, ये डेवलप हो जाएंगे सीड्स में, बीज में, और ये जो पूरा ओवरी है that will develop into a fruit, that will develop into a fruit. ये ध्यान रखना, बस खत्म। इसके अलावा कुछ आपको इसमें पढ़ने की जरूरत नहीं। एग्जाम में अगर यहाँ से क्वेश्चन आएगा तो इतने में हो जाएगा। रिप्रोडक्टिव पार्ट होता है फ्लावर, यानी कि प्लांट में रिप्रोडक्शन कहाँ पे होता है, फ्लावर में होता है। ऐसे प्लांट्स को एंजियोस्पर्म्स बोलते हैं। काफ़ी सारे प्लांट होते हैं जिनमें ये रिप्रोडक्शन फ्लावर, फ्लावर्स नहीं होते हैं, तो उसको हम अभी देखेंगे जब हम लाइक एक हमारा अगला चैप्टर, दूसरा चैप्टर आएगा उसमें हम देखेंगे, ठीक है। जिम्नोस्पर्म्स बोलते हैं उनको, वो हम आगे देखेंगे। बट ऐसे प्लांट्स जहाँ पे रिप्रोडक्शन फ्लावर्स में होता है that are called angiosperms. काफ़ी सारे होते हैं इनमें फ्लावर नहीं होते हैं, तो वहाँ पे कैसे होता है वो हम देखेंगे। मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन क्या होता है? स्टेमन होता है, फीमेल होता है कार्पल। एंथर फिलामेंट का बना होता है और कार्पल आपका ओवरी, स्टाइल और स्टिग्मा का बना होता है। सेल्फ पॉलिनेशन मैंने समझा दिया, क्रॉस पॉलिनेशन मैंने समझा दिया, एसेक्सुअल बाइसेक्सुअल प्लांट क्या होते हैं ये भी मैंने आपको समझा दिया, जिनमें कि सिर्फ और सिर्फ आपका मेल पार्ट है या फिर फीमेल पार्ट है, that will be called asexual plant, और जिसमें दोनों मेल और फीमेल एक ही प्लांट में है, that are called bisexual plants. Now let us see reproduction in human beings. Human beings में कैसे रिप्रोडक्शन होता है? प्लांट्स हमने देख लिया, अब ह्यूमन बींग्स में देख लेते हैं। प्लांट्स वाला ज़्यादा इंपॉर्टेंट था as compare to human beings. तो ह्यूमन बींग्स में दो पार्ट होता है, आपको होता है मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम और फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम। तो मेल में फॉर्मेशन ऑफ जर्म सेल्स कहाँ पे होता है, फिर स्पर्म्स कहाँ पे होता है, टेस्टिस जो होता है उसमें आपका, अ, स्पर्म्स का जो फॉर्मेशन होता है वो होता है। और मेल हार्मोन क्या होता है आपका, टेस्टोस्टेरोन, ये आपको ही पता होगा, ठीक है। फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम में आते हैं, formation of female germ cell जो होता है वो ओवरीज में होता है, ठीक है। जैसे हमने प्लांट्स वाले में देखा था ओवरी होती है, वैसे आपका फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम में भी जहाँ पे फॉर्मेशन होता है एग्स का या फिर फीमेल जर्म सेल्स का, उस वो ओवरीज में होता है, ठीक है। फीमेल जर्म सेल्स को हम एग्स बोलते हैं एंड, uh, मेल को, uh, स्पर्म्स, uh, बोलते हैं, ठीक है। Egg is called, uh, sorry, egg is carried from the ovary to the womb by fallopian tube, यानी कि एग जो होता है ओवरी से वूम में कैसे जाता है, थ्रू फैलोपियन ट्यूब। फर्टिलाइजेशन आपका फैलोपियन ट्यूब में होता है। फीमेल सेक्स हार्मोन होता है हमारा प्रोजेस्टेरॉन। यहाँ पे एक और आपका हार्मोन होता है, उसका भी नाम आपको याद रखना है, that is oestrogen, ठीक है, ईस्ट्रोजन है वो, ठीक। बात करते हैं कॉन्ट्रासेप्टिव्स, यानी कि, अ, प्रेगनेंसी रोकने के लिए हम क्या क्या यूज़ करते हैं, कॉपर टी एंड कॉन्डम्स, ठीक है। डेवलपमेंट ऑफ बेबी जो होता है वो आपका यूटेरस में होता है, that's it. ये आपको चीज़ें याद रखनी है, सिंपल, जो आपको एग्जाम पर्सपेक्टिव से जो आपको याद रखना है, जो आपको एग्जाम में पूछा जा सकता है वही मैंने लिखा है। यहाँ पे मैं कोई प्रोसेस एक्सप्लेन नहीं करने वाला हूँ, ठीक है, because process आपके एग्जाम में नहीं पूछा जाएगा। प्रोसेस जो फीमेल, अ, जो, जो आपका प्लांट वाला था उसमें हमें पढ़ना, पढ़ने की ज़रूरत थी, क्योंकि वो थोड़ा सा, अ, ज़्यादा इंपॉर्टेंट था, इस वजह से वो मैंने आपको समझा दिया। और इसमें आपको अगर पूछेगा तो हार्मोन पूछेगा, डेवलपमेंट ऑफ बेबी कहाँ पे होता है, आपका एग कहाँ पे डेवलप होता है, ये बस इतनी सी सारी चीज़ें पूछेगा जो मैंने आपको बता दी हैं। अब हम आते हैं अपने अगले चैप्टर पे, that is diversity in living organism. ये भी आपका इंपॉर्टेंट चैप्टर जहाँ से आपसे पूछ लेता है कि, आ, ब्रायोफाटा के बारे में पूछ लेगा, नॉट चार्ट के बारे में पूछ लेगा, या फिर एक, आ, आप पूछ लेगा। अभी हम जब प्रीवियस क्वेश्चन देखेंगे तब वहाँ पे क्वेश्चंस मिलेंगे कि कोई अगर मान लो कि कोई एनिमल या कोई ऑर्गेनिज्म है जिसके दो ज्वाइंटेड लेग्स हैं तो उस कौन सी कैटेगरी में आएगा, तो ये सारे क्वेश्चन यहाँ से पूछे जाते हैं एग्जाम में। तो बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन, अब क्यों हम ये चैप्टर पढ़ते हैं डाइवर्सिटी इन लिविंग ऑर्गेनिजम्स, यानी कि इतने सारे ऑर्गेनिजम्स थे कि उनको हमें कैटेगराइज करने की ज़रूरत पड़ी कि हाँ ये इस कैटेगरी के हैं, ये इस कैटेगरी के हैं, तो क्लासीफाई करने की ज़रूरत पड़ी। अब दो बेसिस में ऑर्गेनिजम्स को क्लासीफाई किया जाता है, एक तो टाइप ऑफ सेल कैसा है उनका, यूकैरियोटिक है फिर प्रोकैरियोटिक है। ये जो हमारा सेल वाला टॉपिक आएगा अभी उसमें हम देखेंगे यूकैरियोटिक सेल क्या होती है, प्रोकैरियोटिक सेल्स क्या होती हैं, ठीक है। मोड ऑफ न्यूट्रिशन यानी कि आपका ऑटोट्रॉफिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन है, यानी कि अपना खाना वो खुद बनाते हैं जो, अ, आपके माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हैं, या फिर they are heterotrophic यानी कि, अ, किसी पे डिपेंडेंट रहते हैं। फॉर एग्जांपल ऑटोट्रॉफिक में आपके प्लांट्स आ गए, हीटरोट्रॉफिक में आपके एनिमल्स आ गए।
थ्योरी ऑफ एवोल्यूशन, तो ये थ्योरी ऑफ एवोल्यूशन दी थी चार्ल्स डार्विन ने अपनी किताब ओरिजिन ऑफ स्पीसीज में। अब क्लासिफिकेशन का जो मेन श्रेय जाता है that is given to Whittaker. Whittaker भैया का नाम ज़रूर याद रखना, बहुत इंपॉर्टेंट है। और इन्होंने काफ़ी सारे कैटेगरीज में क्लासीफाई किया आपके, अ, जो, अ, ऑर्गेनिजम्स है उनको कितने बेसिस पे आपको पाँच टाइप्स में, ठीक है। कौन कौन से टाइप्स हैं? Monera, Protista, Fungi, Plantae and Animalia. तो मोनेरा क्या होते हैं? मोनेरा वो होते हैं जिनका कोई डिफाइंड न्यूक्लियस नहीं होता। उसके एग्जाम्पल्स है bacteria, cyanobacteria, blue green algae. इस चैप्टर में एग्जाम्पल्स बहुत हार्ड हैं और एग्जाम्पल्स ही बहुत इंपॉर्टेंट हैं, हार्ड भी और इंपॉर्टेंट भी है। मेन दिक्कत की बात यह है, ठीक है। लेकिन अगर आप थोड़ा सा चीज़ों को क्लासीफाई करके याद करोगे तो आसानी से याद भी हो सकते हैं। Mode of nutrition can be autotrophic और हेटरोट्रॉफिक, यानी कि मोनेरा कौन से होते हैं जिनका कोई डिफाइंड न्यूक्लियस नहीं होता है, उनको मोनेरा की कैटेगरी में रखेंगे, जैसे bacteria, cyanobacteria, blue green algae. और इनका जो मोड ऑफ न्यूट्रिशन है वो ऑटोट्रॉफिक भी हो सकता है और हीटरोट्रॉफिक भी हो सकता है। जो सबसे इंपॉर्टेंट है पॉइंट पहला नंबर है। प्रोटिस्टा क्या होते हैं? यूनिसेलुलर यूकैरियोटिक ऑर्गेनिजम्स होते हैं ये, और ये एग्जाम्पल्स है एल्गे एंड प्रोटोजोआ। फंगाई में आते हैं हीटरोट्रॉफिक यूकैरियोटिक ऑर्गेनिजम्स होते हैं, also called saprotrophs and parasite. Saprotrophs क्या होते हैं? जो डेड एंड डिकेइंग मैटर पे फीड करते हैं। सड़, जो सड़ रहा है, जैसे जब आपका ब्रेड सड़ रही है तो उस पर जो फंगस आपके क्या करते हैं, उसी पे रिलाई करते हैं अपने फूड के लिए, अपने सोर्स के लिए, ठीक है। और पैरासाइट्स क्या होते हैं? परजीवी जो दूसरे पे डिपेंडेंट रहते हैं। जो डेड, देखो सेप्टोट्रॉफ क्या हो गया, पार्ट हो गया पैरासाइट का, है ना, जो डेड, जो आपके दूसरों पे डिपेंडेंट है, ठीक है, दूसरों से अपना एक तरह से खाना चूस रहे हैं। लेकिन अगर वो डेड एंड डिकेइंग मैटर से चूस रहे हैं तो they will be called saprotrophs. They have cell wall made of chitin, यानी इनमें सेल वॉल होती है जो कि चिटिन की बनी होती है। और इसके एग्जाम्पल हैं, कुछ भी बोलो यार, अगर चिटिन नहीं बोलते पता नहीं जो भी प्रोनाउंस करते हो, लेकिन बोलने के लिए नहीं आएगा वहाँ पे, आपको सही ऑप्शन मार्क करना है बस। एग्जाम्पल है ईस्ट, मोल्ड और मशरूम्स। फिर आते हैं आपका अगला है, अ, जो कैटेगरी है क्लासिफिकेशन का, that is Plantae, यानी आप, आपके इसमें सारे प्लांट्स आ जाएंगे, यानी autotrophs, multicellular eukaryotic with cell wall, ठीक है, with which use chlorophyll for photosynthesis, यानी सारे प्लांट इस कैटेगरी में आ जाएंगे और सारे एनिमल्स इस कैटेगरी में आ जाएंगे, एनिमेलिया यानी multicellular eukaryotes without cell walls, heterotrophs होते हैं ये। सिंपल जो एनिमल्स की कैटेगरी होती है आपको भी पता है, एनिमल्स मल्टीसेलुलर होते हैं, उनकी सेल में कोई सेल वॉल नहीं होती है and they are heterotrophs. Animals जैसे आपके ह्यूमन, हम ह्यूमंस भी एनिमल की कैटेगरी में आएंगे, तो हम क्या है, हम ऑटोट्रॉफिक थोड़ी ना, हीटरोट्रॉफिक है, ठीक है। तो जो प्लांट्स की कैटेगरी, जो प्लांट्स की प्रॉपर्टीज़ होती हैं उसमें और एनिमल्स की सिंपल जो आपको इंपॉर्टेंट है वो ये ऊपर वाले याद रखना है, जैसे मोनेरा हो गया, प्रोटिस्टा हो गया, इसमें चीज़ें पता होनी चाहिए कि जो इनका डिफाइंड न्यूक्लियस नहीं आता वो मोनेरा की कैटेगरी में आएंगे, ठीक है। जो यूनिसेलुलर यूकैरियोटिक ऑर्गेनिजम्स होते हैं they come under the category of Protista, ठीक है। अब आते हैं प्लांट किंगडम को ढंग से समझते हैं with this chart. Plant kingdom को हम पहले दो पार्ट में डिवाइड करेंगे। Plant body which is not well differentiated वो बोले, बोला जाएगा थैलोफाइटा। प्लांट बॉडी जो डिफरेंशिएट हो गया, अब हम देखो मैंने आपको शुरू में बोला कि हम सब कर क्यों रहे हैं, ताकि डिफरेंट तरह के ऑर्गेनिजम्स को हम एक पर्टिकुलर कैटेगरी में रख सकें। इतने सारे करोड़ों ऑर्गेनिजम्स हैं, ठीक है, तो उनको अब जैसे हमने पांच पार्ट में, अ, जो वाइट टेकर भैया थे उन्होंने क्लासीफाई कर दिया, ठीक है। अब एक उसमें कैटेगरी थी प्लांट, अब इसमें भी फर्दर हमने इसको कैटेगराइज किया। वो प्लांट जिनकी वेल डिफरेंशिएटेड बॉडी नहीं होती थैलोफाइटा जिनका होता है, that that are divided further into two part. एक तो वो जिनका जिनमें वस्कुलर टिश्यू होते हैं, vascular tissue xylem phloem. Xylem phloem क्या होते हैं वो हम आगे देखेंगे। जाइलम आपका वाटर एंड मिनरल को ट्रांसपोर्ट करते हैं प्लांट में, और फ्लोएम जो है फूड को ट्रांसपोर्ट करते हैं। ये वस्कुलर टिश्यू होते हैं, जैसे हमारे आर्टरीज और वेन्स होती हैं, तो वैसे इनमें भी जाइलम और फ्लोएम होता है, ठीक है। दूसरा category plants possesses vascular tissues that is xylem and phloem. तो एक वो जो नहीं पोजेस करते हैं जाइलम फ्लोएम उनको ब्रायोफाइटा बोल देंगे, जो पोजेस करते हैं फर्दर उनको हम दो कैटेगरी में डिवाइड कर देंगे, जो सीड प्रोड्यूस करते हैं वो और जो सीड प्रोड्यूस नहीं करते हैं, जो नहीं करते हैं और जो करते हैं। तो जो नहीं करते हैं वो उनको टेरिडोफाइटा बोल देंगे, और जो करते हैं उनको फर्दर दो कैटेगरीज में डिवाइड कर देंगे, जिम्नोस्पर्म्स एंड एंजियोस्पर्म्स। जिम्नोस्पर्म्स होते हैं plants bear naked seed and plants bear seeds inside fruit, angiosperms. तो हमने अभी देखा था ना रिप्रोडक्शन वाले में, प्लांट रिप्रोडक्शन में कि फ्लावर होता है, फ्लावर से क्या होता है, सीड डेवलप होती है, आपकी फ्रूट डेवलप होता है, दैट आर एंजियोस्पर्म. जिम्नोस्पर्म होते हैं जिनकी नेकेड सीड होती है, नेकेड मतलब कि कोई कवरिंग नहीं है उनकी सीड में, समझ रहे हो, कोई कवरिंग नहीं है उनकी सीड में। और ये आपको ध्यान रखना है कि जिम्नोस्पर्म में कोई फ्लावर नहीं होता है, कोई फ्रूट नहीं होता है, तभी इसमें वो रिप्रोडक्शन वाला जो पार्ट था रिप्रोडक्शन इसमें नहीं होता, इसमें सिर्फ और सिर्फ सीड होगी, इसमें फ्लावर भी, फ्रूट भी, सीड भी, सब कुछ होगा, ठीक है। तो आप समझ गए, पहले हमने थैलोफाइटा, फिर ब्रायोफाइटा, टेरिडोफाइटा, देन आपका जिम्नोस्पर्म एंड एंजियोस्पर्म, कैसे कैसे हमने प्लांट किंगडम को डिराइव किया, फिर से आप एक बार देखो और इसको समझो, ठीक है। जो और यहाँ पे तो मैंने चार्ट लगा दिया आपके लिए, बाकी यहाँ पे वो सारी चीज़ें लिख भी दी हैं, ठीक है, वही सारी चीज़ें यहाँ पे लिखी हुई हैं। Cryptogams, pteridophyta also called cryptogams, ये जो टेरिडोफाइटा है ना, इनको हम क्रिप्टोगैम्स भी बोलते हैं, ध्यान रखिएगा, ठीक है। जो एक्स्ट्रा चीज़ है यहाँ पे मैंने लिख दी, इनको क्रिप्टोगैम्स बोलते हैं। इसका एग्जाम्पल है फर्म्स। ब्रायोफाइटा के एग्जाम्पल्स हैं, जो भी हमने ब्रायोफाइटा देखा, ठीक है, the plants that do not possess vascular tissues, उनको बोल, उनकी एग्जाम्पल्स है मॉजेस, मर्चेंटिया, फ्यूनेरिया, ये आपके इसके एग्जाम्पल्स हैं, ठीक है। और थैलोफाइटा के एग्जाम्पल्स है एल्गे, स्पायरोगैरा, उल्वा और चारा, ये इसके एग्जाम्पल्स हैं। और जिनमें रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स होते हैं, ये प्लांट्स दैट प्रोड्यूस सीड्स, उनको बोलते हैं हम फैनोरोगैम्स, ठीक है, फैनोरोगैम्स बोलते हैं उनको। जो एक्स्ट्रा चीज़ है वो यहाँ पे मैंने लिख दी है, बाकी आपको इस चार्ट से देखना है। अब आते हैं, ये हिंदी में है पूरा चार्ट, ठीक है, ये हिंदी में। अब आते हैं एनिमल किंगडम पे। अब इसको हम क्लासीफाई करना चालू करते हैं। तो पहला हमारा प्रोरीफेरा, प्रोई, पॉरीफेरा, ठीक है, इनको हम स्पॉन्जेस भी बोलते हैं। फिर आपका सिनाड्रिया, इसके एग्जाम्पल्स है आपके हाइड्रा, जेलीफिश, कॉरल्स। जहाँ पे एग्जाम्पल्स की ज़रूरत नहीं है वहाँ पे मैंने नहीं लिखा है, ठीक है। ये एक कैटेगरी है, पॉरीफेरा को मैं एक्सप्लेन करने बैठूँ तो वो हमारे लिए यूजलेस है। सिंपल आप रट्टा मारो जिंदाबाद। कॉल्ड एज, इनको स्पॉन्जेस बोलते हैं। अगर आपसे पूछ ले कि which of this following organisms in animal kingdom are also called as sponges, तो आंसर क्या होगा, पॉरीफेरा। सिंपल, जो चीज़ एग्जाम में पूछी जाएगी वो यहाँ पे मैंने लिखी हुई है। सिनाड्रिया की बात करें, इसके एग्जाम्पल्स है हाइड्रा, जेलीफिश एंड कोरल्स। अब फिर आपके लैटी हेलमिन्थस, ये आपके चपटे कर्मी होते हैं, यानी कि पैरासाइट्स होते हैं, यानी कि इनकी जो बॉडी है that is flat, they have flat bodies. Examples हैं इसके प्लेनेरिया और लिवर फ्लूक्स, ध्यान रखना। टैली हेलमिन्थिस में यानी वो कौन से होते हैं आपके ऑर्गेनिज्म जिनकी कौन से एनिमल्स होते हैं जिनकी बॉडी फ्लैट होती है और इनको इसी से फ्लैट वॉर्म से बोलते हैं। एग्जाम्पल इसके प्लेनेरिया और लिवर फ्लूक हैं। फिर है नीमैटोडा, नीमैटोडा, इनकी सिलेंड्रिकल बॉडी होती है, उनकी देखते फ्लैट बॉडी होती है, इनकी सिलेंड्रिकल बॉडी होती है, इनमें कोई रियल ऑर्गन नहीं होता। एग्जाम्पल्स है parasitic worm like filaria and round worm. Round worm ने देखा था कहाँ पे होता है, ये हमारा होता है आपका इंटेस्टाइन में, ठीक है। फिर आते हैं हम एने एनालिडा, इसके एग्जाम्पल्स है earth worms, leeches and nereids, ठीक है। इसमें भी आपको कैटेगरी का पूरा डेफिनेशन पता होने की जरूरत नहीं है, बस इसके एग्जाम्पल्स थोड़ा सा देख लो। अब आते हैं सबसे इंपॉर्टेंट जो है आपका इसमें कैटेगरी, that is arthropoda. क्यों इंपॉर्टेंट है? Because they have open circulatory system, blood do not flow in well developed blood vessels and they have jointed legs. ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि इनके जो लेग्स होते हैं वो जॉइंटेड होते हैं। इसके एग्जाम्पल है प्रॉन्स, बटरफ्लाइज यानी आपकी तितलियाँ हो गई, हाउस फ्लाइज, स्पाइडर, ठीक है, मकड़ी और क्रैब्स यानी केकड़े। जिनके ज्वाइंटेड लेग्स होते हैं वो आर्थ्रोपोडा की कैटेगरी में आएंगे और इनका जो सर्कुलेटरी सिस्टम होता है, परिसंचरण तंत्र, वो खुला हुआ होता है। फिर आते हैं अगला मोलस्का। मोलस्का के एग्जाम्पल है स्नेल और mussels. They have bilateral symmetry and open, यानी कि इनके जो सिमेट्री होती है that is bilateral और इनको हम बोलते हैं मोलस्का। इसका एग्जाम्पल है स्नेल्स एंड मसल्स। मैं बता नहीं सकता हूँ कितना इंपॉर्टेंट है ये आपका आर्थ्रोपोडा हो गया, मोलस्का हो गया और या फिर आपका सिनाड्रिया हो गया। क्वेश्चन यहीं से ही उठता है। मैं आपको जब प्रीवियस ईयर पेपर सॉल्व कराऊंगा तब वहाँ पे आपको ये समझ में आएगा। इनका भी सर्कुलेटरी सिस्टम ओपन ही होता है। फिर आता है हमारा Echinodermata. They have skinny skinned organism, sorry spiny skinned organism, यानी कि इनकी त्वचा में कांटे टाइप होते हैं, यानी कि इनकी जो स्किन होती है वो स्पाइनी होती है, ठीक है। स्पाइनी मतलब स्पाइन्स, यानी कि इसमें कांटे से होते हैं, ठीक है। और अगर हम बात करें इसके एग्जाम्पल है सी स्टार, सी अर्चिन और स्टार फिश। ध्यान रखिएगा अभी हम फिश की कैटेगरी भी एक पढ़ेंगे। स्टार फिश हो गई, जेली फिश हो गई, ये सब फिश नहीं होती हैं, ये एचिनोडर्माटा की कैटेगरी में आएंगी, ध्यान रखना। फिर हमारा Protochordata, they have a new feature of body design called as notochord, मतलब सबसे इंपॉर्टेंट है। कम से कम आप पिछले एक दो साल का पेपर उठा के देखोगे not chord आपको दो तीन जगह दिख जाएगा। जहां not chord दिखे सीधे आप प्रोटोकॉर्डाटा मारना, जहां प्रोटो प्रोटोकॉर्डाटा दिखे सीधे not chord मारना, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसके एग्जाम्पल से आपके बैले बैलेनोगोलोगस, अजीब सा नाम है, हर्मा हर्डमेनिया और एम्फैक्शियस, ठीक है, ये आपके प्रोटोकॉर्डाटा के एग्जाम्पल्स हैं। अब आते हैं Vertebrata, they have an internal skeleton. ये अब हमारा अलग कैटेगरी आया वर्टिब्रेटा, ठीक है, एनिमल किंगडम के अंदर ही है, जिनका एक इंटरनल स्केलेटन होता है। इनको फर्दर हम सिक्स कैटेगरीज में डिवाइड करेंगे। सिक्स कैटेगरीज में पहली है हमारी साइक्लोस्टोमेटा, सबसे लीस्ट इंपॉर्टेंट है, सबसे कम इंपॉर्टेंट है, बस देख लो। फिर हमारा पिसेस, दूसरा आता है पिसेस यानी कि मत्स्य, यानी कि मछलियाँ, फिशेज लाइक शार्क्स, ट्यूना, ये आती हैं पिसेस। अभी ऊपर मैंने बताया था ना, फिशेस को इस कैटेगरी मत रखना, फिशेस आपके एचिनोडर्माटा में आएंगी, जैसे स्टार फिश, जेली फिश। जो रियल फिश हैं वो आपकी आती हैं इसमें पिसेस में, वो स्टार फिश, जेली फिश हमारी रियल फिशेस नहीं है।
इनके दो चैम्बर्ड हार्ट होते हैं, ये ध्यान रखना, they have two chambered heart सारी फिशेस, ठीक है। एम्फीबिया यानी जो एम्फीबियंस होते हैं जो पानी और लैंड में दोनों में रहते हैं, they have mucus gland in skin, in skin में म्यूकस ग्लैंड होते हैं। इनका जो हार्ट होता है वो तीन चैम्बर का होता है, ठीक है। फ्रॉग, टोड्स और सैलामेंडर्स आपके इसके एग्जाम्पल्स हैं, एंड दे ले एग्स, ठीक है, they lay eggs, so they are not mammals, right. फिर आते हैं रेप्टीलिया। रेप्टाइल्स जो आते हैं सरीसृप वर्ग इसको हिंदी में बोलते हैं, जो रेप्टाइल्स होते हैं वो इस कैटेगरी में आएंगे। पहली बात तो है they are cold blooded animals, जैसे कि आपकी छिपकली हो गई, लिजार्ड हो गई, ठीक है, कोल्ड ब्लड होता है, क्यों? तभी तो ये गर्मियों में निकलती हैं। अब पहले ही से खून ठंडा है, सर्दियों में निकलेंगे तो, तो जम ही जाएंगी ये, ठीक है, सिंपल से ऐसे याद रखो, ठीक है। तो जो रेप्टाइल्स होते हैं they are cold blooded animals, जिसमें स्नेक्स, टर्टल्स और लिजार्ड्स आ जाएंगे। Most have, most of them have three chambered heart except crocodile. ध्यान रखना है इस चीज़ को कि पिसेस यानी कि मछलियाँ दो चैम्बर्ड हार्ट, एम्फीबियंस तीन चैम्बर्ड हार्ट, रेप्टाइल्स तीन चैम्बर्ड हार्ट एक्सेप्ट क्रोकोडाइल जिसका चार चैम्बर, दो चैम्बर्ड हार्ट होता है, ध्यान रखना है इसको, ठीक है। एक्सेप्शन इसको क्रोकोडाइल है, ये ध्यान रखना है आपको, बाकी सबके तीन होंगे। अब आते हैं पक्षी वर्ग, जिसको इंग्लिश में एव्स बोलते हैं। वार्म ब्लडेड एनिमल्स होते हैं। रेप्टाइल्स देखा कोल्ड ब्लडेड होते हैं, ठीक है, और पक्षी कहते हैं तुम ठंडे हम गर्म, वार्म ब्लडेड एनिमल्स होते हैं। इनके फोर चैम्बर्ड हार्ट होते हैं लाइक ह्यूमंस। हम ह्यूमंस के भी चार चैम्बर्ड होते हैं ना, हम पढ़ेंगे left auricle, right auricle, left ventricle, right auricle, ये सब हम पढ़ेंगे, ठीक है। ये आपकी एग्स ले करती हैं, ठीक है, एंड इसके एग्जाम्पल है सारी बर्ड जो है इस कैटेगरी में आएंगी। अब आते हैं मैमेलिया। अभी तो हम देख रहे थे सारे जो एग्स को लेकर रहे थे, चाहे वो आपके पिसेज हो, एम्फीबियंस हो या फिर आपके पक्षी वर्ग हो, एव्स हो। अब आते हैं जो मैमल कैटेगरी अलग से, मैमेलिया स्तनधारी वर्ग, दे आर वार्म ब्लडेड, जैसे हम ह्यूमंस भी वार्म ब्लडेड एनिमल्स हैं, हमारा भी फोर चैम्बर्ड हार्ट है, ठीक है, कहीं ना कहीं हम पक्षियों से कुछ संबंधित थोड़े टाइप, थोड़े जैसे हमारे पक्षी भी वार्म ब्लडेड होते हैं, उनके भी फोर चैम्बर्ड हार्ट होता है। एंड दे एंड बस डिफर हम कहाँ करेंगे कि जो मैमल्स होते हैं they have mammary glands, ठीक है, और इसके एक्सेप्शंस हैं, कुछ ऐसे मैमल हैं, दो ऐसे मैमल हैं जिनके मैमरी ग्लैंड नहीं होते। मैमरी ग्लैंड मतलब मैमल्स का मतलब जो अपने ऑफस्प्रिंग को डायरेक्टली जन्म देते हैं, अंडे के थ्रू जन्म नहीं देते, जैसे हम ह्यूमंस, ठीक है, आप समझ पा रहे हो। एक्सेप्शन है इसके लैटिमस और एचिडना। लैटिमस और एचिडना मैमल्स की कैटेगरी में आएंगे, बट ये अंडे ले करते हैं, दे ले एग्स, ये आपको याद होना चाहिए, ठीक है। अब यहाँ पे हमारा एक ये भी टॉपिक खत्म होता है। एक और टॉपिक देखो ह्यूमन आई वाला, ठीक है। एक्चुअली पता है फिजिक्स जब मैंने पढ़ाया था तो ये देखो, देख रहे हो डिफेक्ट्स ऑफ, एक सेकेंड, ये मैंने आपको करवा दिया था ना, ये आपका ह्यूमन आई एंड विजन करके टॉपिक है, ह्यूमन एंड विजन, ठीक है। इसको मैंने दो पार्ट में डिवाइड कर दिया था। ये वाला पार्ट जो मैंने फिजिक्स में आपको पढ़ा दिया था पूरा, ये पूरा एक पेज जो है फिजिक्स में पढ़ा दिया था, और ये जो है आपको यहाँ पे अभी बायोलॉजी में पढ़ाऊंगा, ठीक है, ह्यूमन आई। तो चलो इसी, इसी को स्टार्ट कर देते हैं। अगर आगे अगला, तो ह्यूमन आई में आपको पहले क्या देखना है, सबसे जो पहले लाइट एंटर करती है हमारे कॉर्निया में, जो एग्जाम में पूछा जाएगा। अब मैं यहाँ पे आंख बना के ये रे ऑफ लाइट को एकदम बनाऊँ, इतना टाइम नहीं है हमारे पास, ठीक है। और अगर आप ये समझ भी लोगे, ये पूरा मैं बना भी दूंगा तो उससे भी कुछ फ़र्क पड़ नहीं जाएगा आपके एग्जाम में, अगर आपके अंदर इतनी क्षमता है कि जो मैंने लिखा है उसको याद कर सको, उसको रट सको तो, ठीक। और जो कोई बहुत ज़्यादा नहीं लिख रखा है, थोड़ा सा ही है, ठीक है, हर चैप्टर में थोड़ा थोड़ा, ठीक है। और ऐसा नहीं कि आप हन-, जो मैं पढ़ा रहा हूँ उसमें हंड्रेड परसेंट आपको नहीं आता होगा, हो सकता है आपको थर्टी परसेंट आता हो सकता है फिफ्टी परसेंट आता हो, कुछ तो आता होगा, ठीक है। पहले से जो नहीं आता उसको उस पर जोर डालना है। कॉर्निया सबसे लाइट, सबसे पहले लाइट इसी पार्ट से एंटर करेगी, ठीक। इमेज बनेगी रेटिना में, आइरिस हमारा कंट्रोल करेगा पीपल के साइज को, and pupil controls the amount of light entering into the eye. Eye enter करेगी कि नहीं करेगी, कॉर्निया बोलेगा। कितनी लाइट एंटर करेगी ये प्यूपिल बताएगा। प्यूपिल को कंट्रोल कौन करेगा, आइरिस करेगा। फिर इमेज कहाँ बनेगी, रेटिना में बनेगी, ठीक। Eye lens forms an inverted, एक चलो एक चीज़ यहाँ पे पता नहीं नीचे लिखी कि नहीं लिखी, लिखी होगी तो अच्छी बात है, नहीं लिखी है तो यहाँ पे बता देता हूँ। कॉर्निया ही आपका आई डोनेशन में डोनेट किया जाता है। जब आप आई डोनेशन की बात करते हैं तो ऐसा नहीं कि पूरी आंख निकाली और रख दी, है फिट कर दी ना, कॉर्निया पार्ट डोनेट होता है। Eye lens forms an inverted real image of object, ये चीज़ सुपर इंपॉर्टेंट है। इन्वर्टेड इमेज बनेगी, रियल इमेज बनेगी, ये ध्यान रखना है। अभिनेन्द्र लेंस रेटिना पर किसी वस्तु का उल्टा तथा वास्तविक प्रतिबिंब बनाता है। एकोमोडेशन क्या होता है, सम-, समंजन क्षमता क्या होता है, ability of eye lens to adjust its focal length, अपनी फोकल लेंथ को एडजस्ट करने की एबिलिटी को हम एकोमोडेशन बोलते हैं। To see an object com-, uh, comfortably and distinctly, you must hold it at about twenty-five centimeter from the eyes and it is called as least distinct of vision. आपसे पूछ लेगा लीस्ट डिस्टिंक्ट ऑफ विजन यानी कि मिनिमम कितने डिस्टेंस होनी चाहिए आंखों और किसी ऑब्जेक्ट के बीच में, अगर ढंग से क्लियरली किसी ऑब्जेक्ट को देखना है तो 25 सेंटीमीटर, ये आपको वैल्यू याद रखनी, मीटर नहीं ध्यान रखना सेंटीमीटर है। हमने कल इको पढ़ा था कि इको डिस्टिंक्टली हियर करने के लिए सोर्स और रिफ्लेक्टिंग सरफेस के बीच में कितना आपका होना चाहिए दूरी, 17.2 क्या मीटर्स हमने देखा था, और टाइम डिफरेंस कितना होना चाहिए 0.1 सेकंड हमने कल पढ़ा था फिजिक्स में इको कैटेगरी में। यहाँ पे हमने देख लिया लीस्ट डिस्टिंक्ट डिस्टिंक्ट विजन आपका 25 सेंटीमीटर। अब आते हैं डिफेक्ट्स ऑफ विजन पे, यानी कि डिफेक्ट्स क्या होते हैं, विजन यानी प्रॉपर विजन नहीं होता है, जो लोग चश्मा वगैरह लगाए रहते हैं, सिंपल सी बात यह है, तो उनको डिफेक्ट होता है विजन का, ठीक है। सारे लोग अब तो लेंस कार्ट की वजह से, चलो कोई नहीं, आगे फर्दर टॉपिक पे ही हम लोग स्टे करते हैं। विजन की अगर प्रॉब्लम है, कितने तरह की प्रॉब्लम हो सकती है, तीन तरह की प्रॉब्लम पढ़ेंगे, मायोपिया, हाइपरमेट्रोपिया एंड प्रेसबायोपिया। सबसे पहले मायोपिया पढ़ेंगे। मायोपिया को हम नियर साइटेडनेस भी बोलते हैं, निकट दृष्टि दोष हिंदी में बोलते हैं। इसमें होता क्या है कि a person can see near clearly but can not see distinct objects clearly, यानी कि पास के ऑब्जेक्ट्स आप देख सकते हो लेकिन दूर के नहीं दिखते हैं, ऐसे को हम बोलते हैं मायोपिया या फिर नियर साइटेडनेस, निकट दृष्टि दोष। इसको सही, इसमें होता क्या, image is formed in front of retina, retina के पहले ही इमेज बन जाती है और इसको करेक्ट करना है तो कॉन्केव लेंस यानी अवतल, अवतल लेंस का प्रयोग करेंगे आप।
तीन चीज़ें जो याद रखनी है मैंने आपको बता दी है। मायोपिया में होता क्या है, पास की चीज़ दिखती है, दूर की नहीं दिखती है। सही करना है तो मैं कॉन्केव का यूज़ करो। उसमें होता क्या है, रेटिना के पहले रेटिना में इमेज बनती है तो प्रॉपर है, अच्छी आंख है, पहले बन जाती है, इसका मतलब आपको मायोपिया है, कॉन्केव लेंस से सही होगा। हाइपरमेट्रोपिया इसका जस्ट उल्टा है, वो शॉर्ट शॉर्ट साइटेडनेस था, ये फार साइटेडनेस है। इसमें आपको दूर के दिखेंगे, पास के नहीं दिखेंगे, इमेज रेटिना के पीछे बनेगी। सही करना है उत्तल यानी कॉन्वेक्स लेंस का यूज़ करो, सिंपल। अब तीसरा हम पढ़ते हैं प्रेसबायोपिया, जरा दूरदृष्टिता, occurs with ageing due to gradual weakness ciliary muscles. तो ये जो है ऊपर दो डिफेक्ट पढ़े थे, उनका एज से उतना लेना देना नहीं है, इसका एज से लेना देना। जैसे जैसे आपकी एज बढ़ेगी, आपका जो आई का लेंस, लेंस होता है उसका अब बोल सकते हैं फोकल लेंथ एडजस्ट करने की जो क्षमता है वो कम होती जाती है, फिर उसकी जो फ्लेक्सिबिलिटी है वो कम होती जाती है, आई लेंस की फ्लेक्सिबिलिटी, ठीक है, decrease in flexibility of eye lens, इसकी वजह से प्रेसबायोपिया डेवलप होता है। इसमें सही करने के लिए बाईफोकल लेंस का जरूरत पड़ता है। बाईफोकल लेंस जिसमें कॉन्केव और कॉन्वेक्स दोनों होता है। तभी आपने देखा होगा आपके घर में जो फिफ्टी प्लस होंगे लोग या फिर ठीक है, उनका उनका चश्मा आप देखना, जो बूढ़े लोग होते हैं कैसा होता है, ऐसा होता है ना उनका चश्मा, आपने देखा इस चीज़ को, ठीक है। जब वो पेपर पढ़ते हैं तो इस पार्ट का उपयोग करते हैं, जब दूर देखते हैं तो इस पार्ट का उपयोग करते हैं। क्यों? क्योंकि उनको दोनों की ज़रूरत है, उनको दोनों की ज़रूरत है, कॉन्केव की भी ज़रूरत है और कॉन्वेक्स की भी ज़रूरत है, दूर भी देखना पास भी देखना है, ठीक है, क्योंकि उन्हें प्रेसबायोपिया का प्रॉब्लम है। आई डोनेशन क्या होता है, अभी मैंने आपको बता दिया, कॉर्निया जो है इसमें ट्रांसफर किया जाता है, डोनेट किया जाता है। अब यहाँ से हम अपना अगला चैप्टर स्टार्ट करते हैं, that is control and coordination, जिसमें हम ब्रेन के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। तो हम डिफरेंट पार्ट्स ऑफ ब्रेन के बारे में पढ़ेंगे, fore brain, mid brain and hind brain. ये हमारा ब्रेन है, इसका जो आगे का हिस्सा होता है that is called fore brain, फिर हमारा आता है mid brain, then there is our hind brain, ठीक है। मिड ब्रेन जो है आपका सबसे ज़्यादा जो पार्ट है वो, एक सेकेंड यहाँ पे मैं इसको सही कर देता हूँ, एक सेकेंड, ठीक है, अभी सही से विजिबल होगा। ये आपका फोर ब्रेन, मिड ब्रेन और ये हिंड ब्रेन, ठीक है। अब ये डिफरेंट पार्ट है, सिंपल सा हमने इसको कैटेगराइज कर दिया। अब यहाँ से मेन चीज़ चालू होगी कि हमारे फोर ब्रेन में क्या क्या है, मिड ब्रेन में और हिंड ब्रेन में। तो फोर ब्रेन में हमारा है सेरिब्रम, थैलेमस और हाइपोथैलेमस। जहाँ से क्वेश्चन पूछेगा वो मैं आपको बताऊंगा। ये आपसे क्वेश्चन नहीं पूछेगा फोर ब्रेन में कौन सा मौजूद है, मिड ब्रेन में कौन सा, हिंड ब्रेन में कौन सा। आपसे पूछेगा कि मेमोरी कौन कंट्रोल करता है, बॉडी टेम्परेचर कौन पार्ट रेगुलेट करता है, ठीक है। क्योंकि हमें पढ़ना है तो इस वजह से मैंने कैटेगराइज कर दिया कि हमारा आगे का हिस्सा फोर ब्रेन, फिर बीच का हिस्सा मिड ब्रेन और पीछे का हिस्सा हिंड ब्रेन, ठीक है। अग्र मस्तिष्क इसको हिंदी बोलेंगे। सेरिब्रम इसका सबसे पहला पार्ट है जो फोर ब्रेन का सबसे ज़्यादा पार्ट ऑक्यूपाई करता है। ये मेमोरी यानी याददाश्त के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, यानी अगर आपका ये डैमेज हो गया सेरिब्रम, मेमोरी इश्यूज आपको रहेंगे। थैलेमस की अगर हम बात, जो जिन लोगों को मेमोरी इश्यूज रहते हैं उनका सेरिब्रम इफेक्ट होता है। थैलेमस की बात करें, पेन, दर्द आपका और सेंसेशन को कंट्रोल करता है। हाइपोथैलेमस बॉडी टेम्परेचर को रेगुलेट करेगा, भूख, प्यास, नींद इनको कंट्रोल करेगा। जैसे कि अब थैलेमस और हाइपोथैलेमस में कंफ्यूज कैसे नहीं होना है वो आपको बता देता हूँ। इसमें दर्द होता है या फिर सेंसेशन होता है, इट इज़ आउटर, ये आउटर है, ये इंटरनल है।
जैसे कि मैंने आपको थप्पड़ मारा या फिर आपने कोई गर्म जो है चाय का कप छुआ, तो जो आपको एहसास हुआ ना वो थैलेमस दिलाएगा, गर्म कप का, गर्म कप का जो एहसास है। लेकिन अंदर से अगर आपको गर्मी लग रही है, ठीक है, तो वो हाइपोथैलेमस की वजह से, समझ रहे हो। बाहर, बाहर बहुत गर्मी है, एटमॉस्फेयर में बहुत तेज़ गर्मी है, तो वो थैलेमस बता रहा है। लेकिन अंदर से बहुत गर्मी हो रही है, अंदर आपको गर्मी लग रही है, यानी कि जैसे बॉडी टेम्परेचर, जैसे आपको फीवर है, that will be control by hypothalamus, समझ रहे हो। अंदर का जो टेम्परेचर है, आपका भूख हो गई, प्यास हो गई, ये सब आपका हाइपोथैलेमस कंट्रोल करता है, ठीक। अब आते हैं मिड ब्रेन, मध्य मस्तिष्क, ये controls involuntary action such as change in pupil size and reflex, reflex movement, इसको एकदम इग्नोर मारना है। हिंड ब्रेन पे आप पश्च मस्तिष्क पे, इसमें होता है आपका cerebellum, pons and medulla oblongata. Cerebellum आपका पोस्चर और बैलेंस को कंट्रोल करता है। जो लोग अल्कोहल पी के नाली में पड़े रहते हैं उनका सेरिबेलम इफेक्ट हो गया था पिछली रात को, इसी वजह से वो नाली में पड़े हुए हैं। पॉन्स की अगर बात करें, ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड को कनेक्ट करता है। मेडुला ऑब्लोंगेटा यानी मेरु मज्जा को अगर बात करें तो it control A N S यानी ऑटोमेटिक नर्वस जो सिस्टम होता है उसको कंट्रोल करता है, यानी कि जैसे आपका रेस्पिरेशन हो गया, हार्ट बीट हो गया, ये ऑटोमेटिक फंक्शन हो, ऑटोमेटिक फंक्शन होते हैं। ऐसा तो है नहीं आप इसको कंट्रोल करते हो रेस्पिरेशन या फिर हार्ट बीट को करते हो, नहीं करते हो, ठीक है। हार्ट बीट को आप कंट्रोल कर सकते हो, वो अपने आप होता है। तो ये जितना भी पार्ट होते हैं मेडुला ऑब्लोंगेटा के द्वारा परफॉर्म किए जाते हैं। अब साइनैप्स क्या होता है? साइनैप्स होता है एक नर्व एंडिंग। देखो फंक्शनल यूनिट ऑफ ब्रेन क्या होता है? फंक्शनल यूनिट ऑफ ब्रेन ये होता है हमारा न्यूरॉन। जैसे फंक्शनल यूनिट ऑफ, अभी हम किडनी पढ़ेंगे, नेफ्रॉन होता है, यानी इसका फंक्शनल यूनिट न्यूरॉन होता है। अब ये न्यूरॉन क्या होता है? ये एक तरह के सेल्स होते हैं। जैसे मैंने बताया था ना अभी कि हमारा लीवर एक तरह के सेल्स है, किडनी एक तरह के सेल्स है, जैसे ब्रेन एक तरह के सेल्स है, तो ये हमारे जो सेल्स होते हैं इनको न्यूरॉन सेल्स बोलते हैं, ठीक है, सिंपल। अब gap between nerve ending of one neuron, अब एक न्यूरॉन को भी हम एक उसका न्यूरॉन का फिगर दिखाता हूँ तब ये समझ में आएगा। ये है न्यूरॉन, न्यूरॉन ये इसमें ये डेंड्राइट है, ये बीच में न्यूक्लियस है, ये इसकी पूरी सेल बॉडी है, ये एक एक्सन है, ठीक है, और ये इसकी नर्व एंडिंग है, ठीक। तो वही बोल रहा है कि एक की नर्व एंडिंग, एक की नर्व एंडिंग और दूसरे के डेंड्राइट। अब देखो तुम कोई चीज़ पढ़ते हो, याद करते हो, तो तुम्हारे क्या न्यूरॉन्स जो है कनेक्ट हो रहे हैं, समझ रहे हो, न्यूरॉन्स फॉर्म हो रहे हैं और वो कनेक्ट हो रहे हैं आपस में, ठीक। आप किसी चीज़ को कंक्लूड कर पाते हो, अच्छा आ, ये हुआ तो ये हुआ, इसका मतलब है कि ये होगा। अब तो आप कैसे कनेक्ट कर पाते हो? Because neuron के कनेक्शन की वजह से। न्यूरॉन कैसे कनेक्ट रहते हैं? एक का पैर दूसरे के सिर से कनेक्टेड रहेगा। सिर क्या होता है? डेंड्राइट होते हैं, पैर होती है नर्व एंडिंग, यानी कि ये एक न्यूरॉन का नर्व एंडिंग है, ये किसी ना किसी के डेंड्राइट के साथ कनेक्ट होगा पक्का। तो एक के नर्व एंडिंग और दूसरे के डेंड्राइट के बीच का जो गैप होता है दैट इज कॉल्ड साइनैप्स, ठीक है। Gap between nerve ending of one neuron and dendrite of other neuron is called synapse. Here electrical signal is converted into chemical signal, ये ध्यान रखना है। साइनैप्स में एक इलेक्ट्रिकल सिग्नल आपके केमिकल सिग्नल में तब्दील होता है। तो यहाँ पे हमारा ये टॉपिक भी खत्म होता है ब्रेन वाला। अब यहाँ पे आते हैं प्लांट हार्मोन्स पे। ये टॉपिक मुझे आपको जो हमने ह्यूमंस के बारे में रिप्रोडक्टिव सिस्टम पढ़ा था उसके बाद ही पढ़ा देना चाहिए था, but doesn't matter. Human hormones plant hormones का कोई रिलेशन नहीं आपस में, इस वजह से हम इनको अलग से पढ़ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और यहाँ से एक क्वेश्चन निकलता है यूजुअली, ठीक है, प्लांट हार्मोन्स।
पहला हार्मोन है हमारा ऑक्सिन, ये ग्रोथ हार्मोन है, ये आपका फोटोट्रॉपिज्म में इन्वॉल्व होता है। फोटोट्रॉपिज्म क्या होता है? Response towards light. Phototropism positive phototropism होता है और नेगेटिव फोटोट्रॉपिज्म होता है। पॉजिटिव का मतलब है कि रिस्पॉन्स दिखाएगा लाइट की तरफ, और अगर उससे अगेंस्ट दिखाएगा रिस्पॉन्स तो उसको नेगेटिव फोटोट्रॉपिज्म बोल देते हैं। सिंपल, ये जो हार्मोन है फोटोट्रॉपिज्म में इन्वॉल्व होता है, it is a growth hormone. Gibberellin आपका ये ग्रोथ हार्मोन है। साइटोकिनिन ये जो है आपका सेल डिवीजन प्लांट्स में प्रमोट करता है, कोशिका विभाजन को प्रमोट करता है। एब्सिसिक एसिड ये इनहिबिट करता है ग्रोथ को, रोकता है ग्रोथ को, और इसको स्ट्रेस हार्मोन प्लांट में बोलते हैं। जैसे कि हमारे ह्यूमंस में स्ट्रेस हार्मोन क्या है? कॉर्टिसोल है, ठीक है। उसी तरह प्लांट प्लांट्स को भी स्ट्रेस होता है और इनका स्ट्रेस हार्मोन है एब्सिसिक एसिड। क्वेश्चन आया था इससे, क्वेश्चन आया था, मैं करवाऊंगा जब ना सीडीएस का पेपर, डायरेक्टली क्वेश्चन आया था यहाँ से, ठीक है। बस इन चार हार्मोन को याद रखना, बहुत सारे हार्मोन होते हैं लेकिन मैं आपको लिख के देता हूँ, अगर आएगा हार्मोन तो इन चार से बाहर नहीं आएगा, ठीक है। ऑक्सिन, जिब्रेलिन दोनों ग्रोथ हार्मोन होते हैं। ऑक्सिन आपका फोटोट्रॉपिज्म में इन्वॉल्व है। साइटोकिनिन आपका सेल डिवीजन में प्रमोट को, को प्रमोट करता है, इन्वॉल्व होता है। याद कैसे रखेंगे? साइटो का मतलब सेल होता है, तो वैसे ही सेल से सेल डिवीजन। एब्सिसिक एसिड आपका स्ट्रेस हार्मोन, ठीक है। ये आपका एक ऐसा हार्मोन है जो ग्रोथ को इनहिबिट करता है, रोकता है, ठीक है। अब आते हैं हार्मोन्स इन एनिमल्स। अब हार्मोन की डिस्कवरी किसने किसने की थी? ई एच स्टार्लिंग ने की थी, ठीक। एनिमल्स में हार्मोन देखते हैं आपके, सबसे पहले जो ग्लैंड्स जो हार्मोन रिलीज करते हैं they are called endocrine glands, ठीक है। एंडोक्राइन ग्लैंड्स दो तरह के ग्लैंड्स होते हैं, endocrine and exocrine. Endocrine glands आपको हार्मोन को सेक्रीट करते हैं, एक्सोक्राइन आपके एंजाइम को सेक्रीट करते हैं। जो एंडोक्राइन ग्लैंड हार्मोन को सेक्रीट करते हैं they do they do it by directly secreting it into the blood, they do not need duct. इन्हें डक्ट की जरूरत नहीं पड़ती है आपको सेक्रीट करने के लिए, क्या हार्मोन सेक्रीट करने के लिए, ठीक है। लेकिन जो एक्सोक्राइन ग्लैंड्स होते हैं उनको डक्ट की ज़रूरत पड़ती है। और इसके एग्जाम्पल की अगर मैं बात करूँ बहुत सारे होते हैं, जैसे आपका पीनियल ग्लैंड हो गया, पिट्यूटरी ग्लैंड हो गया, पैनक्रिया ग्लैंड हो गया, ओवरीज हो गई, थायराइड ग्लैंड, जो भी हार्मोन सेक्रीट करते हैं आपके ग्लैंड्स, वो सारे आपके एंडोक्राइन या फिर डक्टलेस ग्लैंड की कैटेगरी में आएंगे। और अगर हम बात करें एक्सोक्राइन ग्लैंड के आपके एग्जाम्पल हो जाएंगे जैसे लैक्रिमल ग्लैंड, जैसे आपके जो आंसू निकालते हैं, आंसू हार्मोन तो है नहीं, ठीक है, ये हो गया आपके आपके सैलिवरी ग्लैंड हो गए, ठीक है, तो ये सारे आपके एक्सोक्राइन में आएंगे। अब आते हैं अपना अगला देखते हैं हार्मोन जो है यहाँ पे। सबसे पहले तो हमने देखा कि हार्मोन रिलीज कौन करता है, एंडोक्राइन ग्लैंड। अब कौन कौन से हार्मोन? थायरॉक्सिन हार्मोन, ये आपका थायराइड ग्लैंड रिलीज करता है, ये आपके थ्रोट रीजन है फिर नेक रीजन में प्रेजेंट होता है, ठीक है। और आपको ये पता होगा कि अगर आयोडीन की कमी हो जाती है तो आपको गोइटर डिजीज होती है, जहाँ पे आपका जो थ्रोट होता है वो फूल जाता है एक तरह से, ठीक है, आयोडीन की कमी की वजह से। ग्रोथ हार्मोन होते हैं हमारे, सेक्रीट होते हैं पिट्यूटरी ग्लैंड के थ्रू, जिसको हम पीयूष ग्रंथि यानी कि मास्टर ग्लैंड के नाम से भी, मास्टर ग्लैंड के नाम से पिट्यूटरी ग्लैंड को, ठीक है। ये मिड ब्रेन में लोकेटेड होता है। एड्रेनलिन की बात करें, ये बीपी यानी आपके जो ब्लड प्रेशर को रेगुलेट करता है और ये आपके हार्ट बीट को भी रेगुलेट करता है। इसको ये आपके किडनी के अबव यानी ऊपर लोकेट होता है, यानी जैसे हमारी किडनी है तो इसको ऊपर जैसे कैप टाइप में ये लोकेट होता है, ठीक है, ऐसे कैप टाइप में होता है, ठीक है। ये आपका फ्लाइट और फाइट हार्मोन है, बहुत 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 इंपॉर्टेंट है। फ्लाइट या फिर फाइट, लड़ो या भागो, करो या मरो हार्मोन बोलते हैं। जैसे आपके सामने मान लो आप रात में गए टॉयलेट करने, ठीक है, बीच में भूत मिल गया, तो वहाँ पे जो हार्मोन रिलीज होगा वो होगा एड्रेनलिन हार्मोन, फ्लाइट और फाइट हार्मोन, ठीक है। तो एड्रेनलिन हार्मोन आपका ये, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, इंसुलिन, ये आपका पैनक्रियाज, जो पैनक्रियाटिक ग्लैंड्स होते हैं वो सेक्रीट करते हैं, अग्नाशय सेक्रीट करते हैं, जो कि हमारे ह्यूमन बॉडी के सेकेंड लार्जेस्ट ग्लैंड है आफ्टर लिवर, और ये आपके शुगर लेवल को रेगुलेट करते हैं इंसुलिन। फिर आते हैं सेक्स हार्मोन्स, हम देखते हैं सेक्स हार्मोन दो तरह के हैं, एक जो मेल से पाए जाएंगे और दूसरे जो फीमेल से पाए जाएंगे। जो मेल में मिलेंगे they are called testosterone, और जो फीमेल में मिलते हैं दे आर कॉल्ड ईस्ट्रोजन और प्रोजेस्टेरॉन, हमने अभी देखा है, ठीक है। सेक्स हार्मोन्स मेल्स में टेस्टोस्टेरॉन और फीमेल्स में oestrogen. Due to deficiency of iodine thyroid gland is affected which gives birth to disease known as goitre, ये हम देख चुके हैं अभी। और मेलाटोनिन जो एक हार्मोन है वो हमारी स्लीप को रेगुलेट करता है। ये पीनियल ग्लैंड के थ्रू रिलीज होता है, जो कि हमारे ब्रेन में ये लोकेटेड है पीनियल ग्लैंड, और वहीं से, और इस, ये जो ग्लैंड है ये आपका एक तरह से बहुत ही छोटा पी साइज का होता है ये, ठीक है, पीनियल ग्लैंड, और ये हम रेगुलेट कर, स्लीप को रेगुलेट करता है सिक्रेटिंग मेलाटोनिन हार्मोन, ठीक।
तो चलिए अपना अगला टॉपिक स्टार्ट करते हैं, दैट इज सेल्स, ठीक है। तो सेल्स में आपको क्या क्या पढ़ना है, सबसे पहले सेल का जो बायोलॉजिकल टर्म होता है that is we use cyto for cells, और इसी वजह से जो स्टडी ऑफ सेल्स है that we call as cytology. और सेल्स को डिस्कवर किसने किया था, रॉबर्ट हुक ने डिस्कवर किया था। और सेल थ्योरी किसने दी थी, तो शेल्डन और श्वान ने आपकी सेल थ्योरी दी थी। ये दो नाम आपको अच्छे से याद रखने हैं, खासकर ये वाला। ये वाला तो काफ़ी लोगों को पता होता है कि हाँ सेल्स को रॉबर्ट हुक ने डिस्कवर किया था, बट सेल थ्योरी किसने दी थी, तो शेल्डन और स्वान ने आपकी सेल थ्योरी दी थी। ये अच्छे से आपको रट के रखना है, ठीक है। स्मॉलेस्ट सेल कौन सा होता है आपका, माइकोप्लाज्मा होता है, और लार्जेस्ट जो सेल होता है आपका ऑस्ट्रिच एग यानी कि शुतुरमुर्ग का अंडा होता है। ह्यूमंस में अगर हम बात करें स्मॉलेस्ट जो सेल होता है वो स्पर्म सेल, जिसको हम हिंदी में शुक्राणु बोलते हैं, और लार्जेस्ट होता है आपका ovum. Smallest sperm largest ovum, ये इन जनरल बात हो रही है और ये ह्यूमंस में बात हो रही है। लॉन्गेस्ट की बात करें न्यूरॉन होता है जिसमें कि कोई सेल डिवीजन नहीं होता है, और न्यूरॉन हमारा बेसिक यूनिट किसका होता है, ये ब्रेन का हमारा बेसिक यूनिट होता है, ठीक है। किडनी का हमारा बेसिक यूनिट क्या होता है, नेफ्रॉन। जो हमारा ब्रेन होता है वो न्यूरॉन सेल से बना होता है, जो हमारा किडनी होता है वो नेफ्रॉन सेल से बना होता है। तो इन न्यूरॉन सेल्स में कोई सेल डिवीजन नहीं होता है, यानी कि अगर ब्रेन में चोट लग गई तो सेल डिवाइड होकर नई सेल नहीं बन पाती। तभी अगर सिर में चोट लगती है तो आपको पता है कि फिर काफ़ी मुश्किल होता है, काफ़ी सारी जो है प्रॉब्लम्स देखने को मिलती हैं। तो ये ध्यान रखना है, smallest sperm, largest ovum and longest जो है हमारी न्यूरॉन होगी, सिंपल, ठीक है।
बात करते हैं अब सेल की। सेल मेम्ब्रेन और सेल वॉल दो टर्म आपको पढ़ने, कोशिका झिल्ली जिसको हिंदी में बोलते हैं और सेल वॉल को कोशिका भित्ति बोलते हैं। ये जो सेल मेम्ब्रेन है दोनों मिलेगी, प्लांट्स एनिमल्स दोनों में, पादप और जंतुओं दोनों मिलेगी और ये प्रोटीन की बनी होती है। लेकिन अगर हम सेल वॉल की बात करें, ये सिर्फ प्लांट्स यानी कि पादप में देखने को मिलेगी और सेल्यूलोज की बनी होती है और ये प्लांट सेल को, सॉरी प्लांट को प्रोटेक्शन और शेप देता है, ठीक है, सॉरी हाँ, प्लांट जो सेल्स होती है उनको प्रोटेक्शन और शेप देता है। अब कई बार आपसे पता है कैसे क्या करता है वो, यहाँ पे सेल ऐसे बना देगा, ठीक है, ऐसे बना देगा, ठीक है, पूछेगा किसकी सेल है, तो जाहिर सी बात है इसमें सेल मेम्ब्रेन भी है और सेल वॉल भी और सेल मेम्ब्रेन भी है, तो किसका होगा, प्लांट का होगा। आप ऐसे डायरेक्टली नहीं पूछ सकता है बट इनडायरेक्टली ऐसे पूछ सकता है, तो इस वजह से आपको बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर होने चाहिए। फिर आता है आपका माइटोकॉन्ड्रिया। अब ये क्या पढ़ रहे हैं, सेल के डिफरेंट पार्ट पार्ट पढ़ रहे हैं, जैसे आपकी हमारी सेल हो गई, ठीक है, तो बाहर से स्टार्ट कर रहे हैं, बाहर सबसे आपको पहले सेल वॉल है, अगर प्लांट सेल है तो सेल वॉल देखने को मिलेगी, फिर अगर आपका सेल, अगर एनिमल सेल है फिर प्लांट सेल, सेल मेम्ब्रेन देखने को मिलेगी, because cell membrane दोनों में ही पाई जाती है। तो आप पहले सेल वॉल से फेस करेंगे, फिर सेल, आ, सेल मेम्ब्रेन आएगी और उसके बाद हम लोग अंदर आएंगे, इसमें पढ़ेंगे सबसे पहला माइटोकॉन्ड्रिया। माइटोकॉन्ड्रिया को हम power house of the cell बोलते हैं और ये एनर्जी को जनरेट करता है। इतनी चीज़ आपको क्लियर होनी चाहिए। फिर होते हैं वैक्यूल्स। वैक्यूल्स अब जैसे आपकी ये सेल है, ठीक है, तो ये माइटोकॉन्ड्रिया होगा, ये वैक्यूल्स होगा, तो अब उनके सब डिफरेंट फंक्शंस पढ़ रहे हैं कि सबके फंक्शन क्या है सेल में, उनका काम क्या है। अगर वो सेल के अंदर है तो कुछ तो काम होगा ना उनका। तो माइटोकॉन्ड्रिया एक तरह से एनर्जी जनरेट करता है, that is why it is called as power house of the cell. Vacuoles जो है वाटर को स्टोर करते हैं और टर्जिडिटी और रिजिडिटी प्रोवाइड करते हैं। टर्जिडिटी रिजिडिटी जैसे कि फॉर एग्जांपल जैसे आप बलून में पानी भर दो तो कैसा हो जाता है, वो टर्जिड हो जाता है। तो वैसे ही ये आपका वाटर स्टोर करते हैं। अराउंड, अराउंड आपको पता है होना चाहिए कि जो 65 टू 70% जो वाटर होता है सेल्स में वो यहीं पे स्टोर होता है वैक्यूल्स में ही। और हमारी बॉडी आपको पता है कि अराउंड 60% वाटर की जो है हमारी बॉडी बनती है और उसमें से जो मैक्सिमम वाटर स्टोर होता है सेल्स में वो आपका वैक्यूल्स में स्टोर होता है, ठीक है। बाकी फिर हमारा अगला है गोल्गी बॉडी जो कि एनर्जी को ट्रांसपोर्ट करता है। तो जैसे कि हम जब टिश्यूज़ टॉपिक अभी पढ़ेंगे तो उसमें देखेंगे हमारे दो तरह के टिश्यूज़ होते हैं, जाइलम और फ्लोएम, जो कि वस्कुलर टिश्यूज़ होते हैं और जो फूड और वाटर एंड मिनरल्स को ट्रांसपोर्ट करते हैं। तो उसी प्रकार हमारे बॉडी में सेल्स में अगर हम बात करें तो एनर्जी कौन ट्रांसपोर्ट करता है, that is Golgi bodies, यानी कि एनर्जी को पैक करेंगी और उसको ट्रांसपोर्ट करेंगे, सिंपल, ठीक है। सेंट्रोसोम और एनर्जी की जगह आपको प्रोटीन लिखा भी मिल सकता है कि प्रोटीन को कौन पैक और ट्रांसपोर्ट करता है, तो गोल्गी बॉडीज़। फिर आते हैं सेंट्रोसोम पे। सेंट्रोसोम सेल डिवीजन के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है सेल में, ठीक है। और सेल डिवीजन क्यों होता है ये हम लोग अभी देख चुके हैं। जैसे फॉर एग्जांपल आपकी किसी बॉडी पार्ट में चोट लग गई, ठीक है, तो चोट लगने पे होता क्या है कि वो सेल्स तो मर गई उस जगह की, तो वहाँ की सेल्स डेड हो गई, तो आसपास की सेल क्या है खुद को डिवाइड करके उस हिस्से को भरने की कोशिश करती है। तो ये सेल डिवीजन बेसिक सा कॉन्सेप्ट है। दो तरह का होता है, माइटोसिस एंड मियोसिस। माइटोसिस वो होता है जहाँ पे एक सेल डिवाइड होकर दो डॉटर सेल्स में बदलती है, तो उसको माइटोसिस बोलते हैं। और जहाँ ये फर्दर जो डॉटर सेल्स बनी है फर्दर दो दो डॉटर सेल्स में कन्वर्ट हो जाए, यानी चार डॉटर सेल्स बन जाए, उसको हम बोलते हैं मियोसिस। तो माइटोसिस एंड मियोसिस ये दो तरह की सेल डिविजन्स होती हैं। एंड सेल डिवीजन अगर अनकंट्रोल्ड हो जाए, यानी कंट्रोल से बाहर हो जाए, हुआ ही जा रहा है, हुआ ही जा रहा है, तो उस केस में हम बोलते हैं क्या हो गया है, कैंसर हो गया है। अनकंट्रोल्ड सेल डिवीजन को ही कैंसर बोलते हैं और कैंसर की स्टडी को क्या बोलते हैं, ऑन्कोलॉजी बोलते हैं, ठीक है। अब आते हैं एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में। तो दो तरह का होता है, रफ एंड स्मूथ। रफ में रफ होता क्यों है rough? Due to presence of ribosome. पहली बात क्यों होता है, राइबोसोम की प्रेजेंस की वजह से आपका जो रफ है, एक सेकेंड, ये जो रफ है आपका ये राइबोसोम की प्रेजेंस की वजह से होता है। और यहीं पे आपका प्रोटीन जो है बनता है, प्रोटीन जनरेट होता है due to ribosome, and ribosome है, इसी वजह से ये जो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है ये रफ है, ठीक है। जैसे एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है तो ये जो है पार्ट इसका एक पार्ट रफ होगा, ठीक है, और एक पार्ट स्मूथ होगा। रफ क्यों है? Because यहाँ पे राइबोसोम प्रेजेंट है। स्मूथ में जहाँ पे स्मूथ होता है वहाँ पे फैट एक तरह से बनता है। Endoplasmic reticulum largest network, sorry large network of membrane bound tubes को हम एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम बोलते हैं। अब ये दो तरह का होता है आपका, प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक। आपसे ऐसे पूछेगा प्रोकैरियोटिक सेल और यूकैरियोटिक सेल में डिफरेंस, ठीक है। तो डिफरेंस ये है कि प्रोकैरियोटिक जो सेल्स होते हैं उसमें न्यूक्लियस एब्सेंट होता है, यूकैरियोटिक में न्यूक्लियस प्रेजेंट होता है। प्रोकैरियोटिक में माइटोकॉन्ड्रिया एब्सेंट होता है, यूकैरियोटिक में माइटोकॉन्ड्रिया प्रेजेंट होता है। एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम भी इसमें एब्सेंट होता है और ये इसमें प्रेजेंट होता है। अब ध्यान ये रखना है आपको, आप एक चीज़ को नोटिस कर रहे हो कि यहाँ पे हर चीज़ एब्सेंट है और यहाँ पे हर चीज़ प्रेजेंट है, तो ये एक बहुत ही अच्छा तरीका बोल सकते हो याद करने का कि इसमें सब कुछ एब्सेंट है प्रोकैरियोटिक में, यूकैरियोटिक में सब कुछ प्रेजेंट है। ऐसा नहीं है, एक्सेप्शन भी है, कुछ है जो इसमें प्रेजेंट है प्रोकैरियोटिक में बट इसमें एब्सेंट है यूकैरियोटिक में। बट मोस्टली चीज़ अगर हम देखें नाइन्टी टू नाइन्टी फाइव परसेंट चीज़ें जो हमारी प्रोकैरियोटिक उसमें एब्सेंट है और इसमें यूकैरियोटिक में प्रेजेंट है। तो ये मैं क्यों बता रहा हूँ आपको, ताकि अगर आपसे कुछ पूछे कि ये एब्सेंट है, इसमें ये एब्सेंट है, ये किस तरह के सेल है, या फिर प्रोकैरियोटिक में ये एब्सेंट होता है फिर प्रेजेंट होता है, तो आपको पता होना चाहिए प्रोकैरियोटिक में मोस्टली चीज़ें एब्सेंट हैं तो आपको एब्सेंट के साथ जाना है, ठीक है, और आप 95% सही हो गए। और यूकैरियोटिक में आपको प्रेजेंट के साथ जाना है सिंपल, क्योंकि आप देख पा रहे हैं न्यूक्लियस हो गया, माइटोकॉन्ड्रिया हो गया, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, ये सब कुछ एब्सेंट होता है प्रोकैरियोटिक्स में और यूकैरियोटिक में ये प्रेजेंट होता है। इसका एग्जाम्पल है बैक्टीरिया, ये रट के रखना आप, इसका जो एग्जाम्पल है ना बैक्टीरिया, रट के रखिएगा आप इसको। और यूकैरियोटिक में अगर बात करें प्लांट और आपकी एनिमल सेल हो जाएंगी, ठीक है। और आपके मन में हो सकता है यहाँ पे आए कि अगर बैक्टीरिया प्रोकैरियोटिक होते हैं तो क्या वायरस, तो वायरस को गलती से प्रोकैरियोटिक या फिर यूकैरियोटिक की किसी भी कैटेगरी में मत रख दीजिएगा, because virus जो है ना तो प्रोकैरियोटिक है ना तो यूकैरियोटिक, एक तरह का नॉन लिविंग एंटिटी है ये, because इसमें कोई सेल होता ही नहीं है, ठीक है। इस खुद इसी वजह से एक होस्ट चाहिए आपको, इसको प्रोड्यू रिप्रोड्यूस होने के लिए इसको एक होस्ट चाहिए, ठीक है। इसी वजह से वायरस नॉन लिविंग एंटिटी और किसी भी कैटेगरी में नहीं आएगा। अब आते हैं सेल के सबसे सेंट्रल पार्ट में, सेंट्रल भाग में, केंद्रीय भाग में, और यहाँ पे आपको मिलेगा न्यूक्लियस यानी कि केंद्रक, ठीक है। अब ये केंद्रक जो है आपका सेल को कंट्रोल करता है। जैसे ये आपका सेल है, डिफरेंट पार्ट है, अभी हमने देखे माइटोकॉन्ड्रिया हो गया, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम हो गया, वैक्यूल्स हो गया। तो ये केंद्रक है सबसे एक तरह से इंफॉर्मेशन लेता है, सब अपना काम सही से कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं, सिंपल। और इसी वजह से इसको हम ब्रेन ऑफ the cell बोलते हैं।
इसको डिस्कवर किया था रॉबर्ट ब्राउन ने, और इसमें आपका 80% प्रोटीन होता है और डीएनए बाकी होता है, ठीक है। और डीएनए आपको पता होना चाहिए, डीएनए में क्रोमोसोम होता है and chromosome is what are genetic material, इसी में आपको देखने को मिलता है क्रोमोसोम में, जो कि एक, एक आप बोल सकते हो एक, अ, वंश से दूसरे वंश में पास ऑन होता है, ठीक है। तो क्रोमोसोम में आपको देखने को मिलेगा जेनेटिक मटेरियल। और डीएनए की फंक्शनल, अ, सेगमेंट क्या होता है, फंक्शनल यूनिट क्या होता है, जीन होता है, ठीक है। डीएनए का फंक्शनल सेगमेंट जीन होता है, सिंपल। अब हम पढ़ते हैं, अब न्यूक्लियस समझिए, सेल को कंट्रोल करता है, ब्रेन ऑफ द सेल बोलते हैं, रॉबर्ट ब्राउन ने डिस्कवर किया था, 80% प्रोटीन होता है और बाकी डीएनए होता है। जो चीज़ एग्जाम के लिए रिलेवेंट है वो यहाँ पे बस मैंने लिख रखा है, ठीक है। अब आते हैं प्रोटोप्लाज्म में। प्रोटो, और वही मैंने आपको पहले ब-, बीच बीच में मैंने आपको बताया भी है कि अगर देखो हम इसको पढ़ रहे होते हैं कि हमारे पास एक महीना है तो मैं आपको डीप में पढ़ा था, लेकिन अभी हमारे पास इतना टाइम नहीं है, तो हमारे एग्जाम में जो डायरेक्टली क्वेश्चन हिट करेगा वो हमें पढ़ने की ज़रूरत है, रटने की ज़रूरत है। प्रोटोप्लाज्म में आते हैं। प्रोटोप्लाज्म एक तरह का कलरलेस फ्लूइड होता है, दो तरह का होता है, साइटोप्लाज्म और न्यूक्लियोप्लाज्म, ठीक है। ये जैसे हमारी सेल है, ठीक है, ये सेल है, ये न्यूक्लियस है, तो न्यूक्लियस में अगर फ्लूइड प्रेजेंट है that will be called nucleoplasm, और अगर सेल में ऐसे प्रेजेंट है फ्लूइड उसको बोलेंगे साइटोप्लाज्म, न्यूक्लियोप्लाज्म एंड साइटोप्लाज्म। इसको टर्म किया था, इस कॉइन को टर्म किया था पुरकिंजे ने, ठीक है, इसको टर्म किया था, डिस्कवर नहीं, इसको टर्म। अब जैसे कि फॉर एग्जांपल आपको जन्म किसी और ने दिया, आपके मम्मी पापा ने दिया, बट आपका नामकरण हो सकता है आपके चाचा मौसी मामा ऐसे लोग करें, ठीक है। तो इसी वजह से इसको नामकरण किया था पुरकिंजे ने, P for protoplasm, P for Purkinje, ठीक। लाइसोसोम पे आते हैं। Lysosome have are hydrolytic enzymes and they are discovered by D Dubey and they are the suicidal bag of the cell and also called as atom bomb. क्यों? फॉर एग्जाम्पल ये सेल है, इसमें कोई पार्ट खराब हो गया, काम नहीं कर रहा है, तो ये जो लाइसोसोम है फट जाएगा, ये क्या करेगा, फट जाएगा। और फट इसके ये एक तरह का हाइड्रो, हाइड्रोलिटिक, हाइड्रो का मतलब वाटर, एक एंजाइम है, और फट के क्या होता है, ये पानी, वो देखो वो तो ऐसे हमें दिखता नहीं है स्किन पे कहीं पे भी, ठीक है, कहीं पे भी जो सेल्स प्रेजेंट होती है, बट इतना स्मॉल आपको भी पता है कितना सेल जो है हमारा बेसिक यूनिट ऑफ लाइफ होता है और कितना स्मॉल होंगे, अगर सेल इतना स्मॉल है तो ये सब कितने स्मॉल होंगे, ठीक है। तो क्या करता है, एक तरह से छिड़काव कर देगा उस पार्ट को जो है, उस पूरी सेल को मार डालेगा और वहाँ छिड़काव करके उसको क्लियर कर देगा, अगर कोई भी पा-, पार्ट है सेल का फंक्शन नहीं करेगा तो, ठीक है। इसी वजह से इसको हम बोलते हैं suicidal bag of the cell और एटम बॉम्ब, ठीक है, डिस्कवर्ड बाय डी डुबे। अब इसी प्रकार हमें पता होना चाहिए जो आरबीसीज होती हैं वो आपकी लाइसोसोम के नहीं डेड होती हैं, ये अपना इनका अलग से ग्रेवयार्ड है, इनकी अलग से कब्र बनी हुई है, एंड that is spleen. अगर आरबीसी में जाके स्प्लीहा जिसको बोलते हैं, स्प्लीहा में जाके मरती है, ठीक है। इसका आरबीसी का टाइम पीरियड कितना होता है, रेड ब्लड सेल्स का 120 टू 140 डेज का आपका टाइम पीरियड होता है। आपका होमवर्क ये है कि आपको डब्ल्यूबीसीज का टाइम पीरियड फाउंड आउट करना है, ठीक है। प्लास्टिड के रिगार्डिंग ये चीज़ याद रख लेना कि प्लास्टिड आपके दो तरह के होते हैं, क्रोमोप्लास्ट और ल्यूकोप्लास्ट। क्रोमोप्लास्ट कलर्ड पार्ट होता है, ल्यूकोप्लास्ट आपका कलरलेस होता है, और प्लास्टिड में आप डीएनए और राइबोसोम दोनों आपको देखने को मिलेगा। जैसे माइटोकॉन्ड्रिया भी पढ़-, पढ़ाया था मैंने आपको, mitochondria also called the power house of the cell, तो यहाँ पे भी आपको डीएनए देखने को मिलेगा। उसी प्रकार जो आपका प्लास्टिड पार्ट होता है प्लांट का, ठीक है, एक सेकेंड, तो यहाँ पे आपको डीएनए और राइबोसोम दोनों देखने को मिलेगा। ये क्वेश्चन डायरेक्टली आ चुका है आपके प्रीवियस एनडीए एग्जाम में, तो इस वजह से जो भी यहाँ पे चीज़ लिखी हुई है इसको ध्यान से पढ़िए, ध्यान से देखिएगा, क्योंकि जब आपका एग्जाम खत्म होगा तो मैं आपको डायरेक्टली दिखाऊंगा नोट्स में कि कहाँ कौन सी चीज़ कहाँ से आई है, ठीक है। सेल टॉपिक हमारे यहाँ से खत्म होता है, यहाँ से हमारा स्टार्ट होता है टिश्यूज़ टॉपिक, ठीक है। टिश्यूज़ के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। जैसे हमने सेल पढ़ा, सेल क्या होता है, बेसिक यूनिट होता है लाइफ का। Cell, group of cell, cell मिल जाएंगे टिश्यूज़ बन जाएगा, टिश्यूज़ मिल जाएंगे ऑर्गन बन जाएगा, ऑर्गन मिल जाएंगे ऑर्गन, ऑर्गन सिस्टम बन जाएगा, और ऑर्गन सिस्टम मिल जाएगा ऑर्गेनिज्म बन जाएंगे, जैसे आप ह्यूमंस हो गए, एनिमल्स, ये सब, ठीक है। तो ये टिश्यू जो चैप्टर है इसमें सिंपल जो हमारे एग्जाम पर्सपेक्टिव से वो मैं आपको बताता हूँ क्या क्या आपको इसमें याद रखना है। तो सबसे पहले यहाँ पे डिफरेंस है प्लांट और एनिमल टिश्यूज़ के बारे में। अभी आप टिश्यू समझ गए, सेल्स का ग्रुप यानी कि सेल्स मिल जाती हैं तो टिश्यू बन जाता है, सिंपल। प्लांट टिश्यू और एनिमल टिश्यू के बारे में बेसिक डिफरेंस है, यहाँ से कोई क्वेश्चन बनेगा नहीं, बट आप, आप देख लो एक बार, इसको पढ़ लो। जैसे प्लांट टिश्यूज़ में क्या होता है, सेल बहुत ही क्या है वेल डिफाइंड है, इसमें उतनी ज़्यादा वेल डिफाइंड नहीं है एनिमल में, और इसमें क्या सिंपल टिश्यूज़ देखने को मिलेंगे, इसमें कॉम्प्लेक्स टिश्यूज़ देखने को मिलेंगे। तो इस वजह से जो ऑर्गेनाइज ऑर्गेनाइजेशन है वो सिंपल है, इसमें कॉम्प्लेक्स है, ठीक है। इसमें डिफ्रेंसिएशन देखने को मिलता है मेरिस्टेमेटिक और परमानेंट टिश्यूज़ के बीच में, इसमें डिफरेंस नहीं देखने को मिलता। अभी होते क्या मेरिस्टेमेटिक परमानेंट, अभी हम देखते हैं, तो इसको एक बार देख लो, बट उस यहाँ से कोई क्वेश्चन बनेगा नहीं। अब यहाँ से मेन चीज़ चालू होती है classification of plant tissues. Plant tissues को अब देखो दो तरह के tissues, plant tissues and animal tissues. पहले हम प्लांट टिश्यूज़ के बारे में सब कुछ पढ़ लेंगे और उसके बाद एनिमल टिश्यूज़ में। यहाँ से एक क्वेश्चन निकलता ही निकलता है, पिछले तीन चार बार से आप लोगों के एनडीए एग्जाम में निकल रहा है और cds एग्जाम में भी मोस्ट फ्रिक्वेंटली निकल आता है, तो इस वजह से ध्यान से इसको देखते रहिएगा। प्लांट टिश्यूज़ दो तरह के होते हैं, मेरिस्टेमेटिक और परमानेंट, दो तरह के हो गए। मेरिस्टेमेटिक को भी फर्दर दो तरह, अभी मेरिस्टेमेटिक क्या होती है, इनकी कैरेक्टरिस्टिक देख लो, ये थिन वॉल्ड होती हैं, ठीक है, और सेल्यूलोज की बनी होती हैं, ठीक है, और ये आपको रूट की located at the tips of root and stems, tips में आपको लोकेटेड रहेंगी ये, ठीक है। अभी हम देखते हैं क्यों टिप्स में होंगी, देखते हैं, ठीक है। तो मेरिस्टेमेटिक दो तरह के होंगे, based on position in plant, based on origin. ये हमें छोड़ देना है, ये आप छोड़ दो, आपको नहीं पढ़ना है, ठीक है। आपको पढ़ना है सिर्फ based on position in plant. तीन तरह की है, एपिकल, इंटर कैलरी और लेटरल मेरिस्टेम। अब इन तीनों में डिफरेंस समझो एकदम सिंपल टर्म्स में। जो एपिकल और इंटर कैलरी मसल्स है ना, प्लांट को ग्रो करने में हेल्प करती हैं, ग्रोथ देती हैं प्लांट को, ठीक, दोनों ग्रोथ देती हैं, और ये जो है इसको विड्थ देती हैं प्लांट को, यानी कि ये दोनों जो है प्लांट को लंबा बनाएंगी और ये प्लांट को मोटा बनाएंगी, सिंपल टर्म्स में, ठीक। अभी दोनों लंबा बनाएंगे तो दोनों कुछ तो अलग होगा, तभी तो तभी तो अलग अलग कैटेगरी में रखा है, नहीं तो एक ही में ना रखते, बिल्कुल अलग है। अलग ये है कि जो एपिकल मेरिस्टेम है ये आपको टिप्स में देखने को मिलेगा, कहाँ पे, टिप्स में देखने को मिलेगा, सबसे ऊपर प्लांट उसके सबसे टिप्स ऑफ रूट हो गया, ठीक है, ऊपर नीचे एकदम टिप्स पे। इंटर कैलरी बीच में देखने को मिलेगा। फॉर एग्जाम्पल आपने गन्ना देखा होगा पक्का, है ना, तो गन्ना ऐसे होते हैं ना, ऐसे ऐसे, ठीक है, ऐसे ऐसे नोट्स होती हैं, नोट्स होती हैं कि नहीं बीच में, तो यहाँ पे ये बीच में प्रेजेंट होता है नोट्स में। अब अब बोलोगे कि बाकी सिर्फ गन्ने में ही होता है क्या, नहीं बाकियों में भी होता है, बट गन्ना सबसे बेस्ट एग्जाम्पल देने के लिए कि इसमें नोट्स होती हैं, ये आपका नोट्स में प्रेजेंट होता है। जैसे फॉर एग्जाम्पल मान लो बकरी आई और उसने एपिकल मेरिस्टेम को खा लिया क्योंकि वो टिप, टिप्स में होगा एकदम, ठीक है, तो अब प्लांट क्या ग्रो नहीं करेगा, करेगा इनकी मदद से ग्रो करेगा, इंटरकैलरी मेरिस्टेम की मदद से, ठीक है। लेटरल मेरिस्टेम क्या होगा, उसको विड्थ देगा प्लांट को। सिंपल, यहीं से एक क्वेश्चन आपके निकला था एग्जाम में कि कौन सा जो है इसमें टिश्यू आपका विड्थ देता है, ठीक है, प्लांट को, ठीक है। तो ये आप समझिए मेरिस्टेमेटिक टिश्यू। अब आते हैं टाइप्स ऑफ मेरिस्टेमेटिक टिश्यूज। तो टाइप्स भी आपने सारे तीनों देख लिया, एपिकल, इंटरकैलरी और लेटरल। कहाँ प्रेजेंट होते हैं ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है, यहीं से क्वेश्चन निकलता है। Located the growing points of the stem, roots, एकदम पॉइंट्स पे, टिप्स पे होंगे। ये आपको इंटरनोड्स पे देखने को मिलेंगे और ये आपका लेटरल साइड में, साइड में प्रेजेंट होंगे। साइड में क्यों? क्योंकि उन्हें विड्थ प्रोवाइड करनी है, girth and width, diameter, thickness, मोटाई बढ़ानी है इन्हें, ठीक है। फिर आते हैं हम दूसरा, ये तो हो गया मेरिस्टेमेटिक, दूसरा हमारा परमानेंट टिश्यू। ये तीन तरह के हम, प्रोटेक्टिव, सपोर्टिंग, कंडक्टिंग। एक तो वो जो प्रोटेक्ट करेंगे, दूसरे जो वो सपोर्ट करेंगे, तीसरे जो कंडक्ट करेंगे। तीसरा सबसे इजी है क्योंकि हम जाइलम फ्लोएम के बारे में पढ़ते रहते हैं, मैं आपको अभी बता देता हूँ जाइलम क्या करता है। जैसे फॉर एग्जाम्पल, जैसे हमने खाना खाया, हम खाना खाते हैं तो पेट में सब पूरा डाइजेशन होता है, ठीक है, पूरा डाइजेस्टिव सिस्टम, इसमें आपका पेट हो गया, यानी स्टमक हो गया, स्मॉल इंटेस्टाइन हो गया, लार्ज इंटेस्टाइन, सब इन्वॉल्व रहते हैं। तो बाकी जो हो गया, बाकी डिफरेंट पार्ट हो गया हमारी बॉडी के, उनको कैसे न्यूट्रिशन मिलता है? सिंपल ट्रांसपोर्ट होता है, ठीक है। उसी प्रकार जैसे जो आपका वाटर एंड मिनरल है नीचे प्रेजेंट है, ठीक है, प्लांट आपका जो सॉयल है उसमें, ठीक है, नीचे ग्राउंड में प्रेजेंट है, तो डिफरेंट पार्ट ऑफ प्लांट को कैसे मिलेगा? खाना प्लांट बनाते हैं फोटोसिंथेसिस से, वो डिफरेंट पार्ट ऑफ प्लांट में कैसे पहुंचेगा? Because जो खाना बनता है फोटोसिंथेसिस के थ्रू और वो ग्रीन प्लांट में ही होता है, ग्रीन पार्ट ऑफ प्लांट में होता है, तो जो ग्रीन पार्ट नहीं है, जो मान लो ब्राउन पार्ट है, उसको कैसे खाना मिलेगा? तो जो वाटर एंड मिनरल है वो जाइलम के थ्रू ट्रांसपोर्ट होता है, from downward to upward movement होता है। और जो फ्लोएम होता है ये आपका, सॉरी, जो आपका खाना होता है, फूड होता है, वो आपका फ्लोएम से ट्रांसपोर्ट होता है, मोस्टली आपका अपवर्ड से डाउनवर्ड इसका मूवमेंट होता है, एंड दैट्स इट। एक पार्ट हमने हटा दिया, अब हमारा दो बचा है, प्रोटेक्टिव और सपोर्टिंग, ठीक है। सपोर्टिंग भी तीन तरह का होता है, पैरेन्काइमा, कॉलेनकाइमा और स्क्लेरेन्काइमा। फिर हम पढ़ते हैं जो परमानेंट टिश्यूज़ हैं उसमें जो प्रोटेक्टिव टिश्यूज़ हैं, अभी हमने देखा परमानेंट टिश्यूज़ के टाइप्स, और उसमें से पहला टाइप है हमारा प्रोटेक्टिव टिश्यूज़। दो तरह के प्रोटेक्टिव टिश्यूज़ हैं, एपिडर्मिस एंड कॉर्क। अब इनकी कैरेक्टरिस्टिक आप मत याद रखो, स्किप करना है। लोकेटेड कहाँ पे वो देख लो। एपिडर्मिस, अब देखो सबसे पहले परमानेंट टिश्यूज बनते कैसे हैं। Permanent tissues are formed by the division of meristematic tissue cells which have lost their ability to multiply. वो मेरिस्टेमेटिक टिश्यू अभी हमने देखे मेरिस्टेमेटिक टिश्यूज, तो वो मेरिस्टेमेटिक टिश्यूज जो अपना मल्टीप्लाई होने की क्षमता खो चुके हैं, उनके डिवीजन से परमानेंट टिश्यूज बनते हैं। अब आते हैं एपिडर्मिस पे। Epidermis present in outward layer of leaves, जो लीव्स पत्तियां हो गई उसके आउटर लेयर में प्रेजेंट होगा, फ्लावर्स में, स्टेम एंड रूट्स में, ठीक है। और ये प्लांट को प्रोटेक्ट करते हैं इन्फेक्शन वगैरह से, और ये भी आपके prevents desiccation, infection, mechanical injury. तो सिंपल आप याद रखो, ये प्रोटेक्टिव टिश्यूज हैं तो ये प्रोटेक्ट करेंगे, इन्फेक्शन वगैरह से रोकेंगे। इनकी कैरेक्टरिस्टिक मत, मत याद रखो, बस सिर्फ एपिडर्मिस और कॉर्क दो तरह के आपके प्रोटेक्टिव टिश्यूज होते हैं, होते हैं, और ये कहाँ पे लोकेटेड है हमने देख लिया, ठीक है। अब आते हैं सपोर्टिंग, प्रोटेक्टिव हो गया, अब आते हैं सपोर्टिंग, ये इंपॉर्टेंट है। सपोर्टिंग में तीन तरह के, पैरेन्काइमा, कॉलेनकाइमा, स्क्लेरेन्काइमा।
Consist of relatively non-specialized large thin-walled living cell. Location है mainly present in the soft part of the plant, located in non-woody plant collenchyma, ठीक है, and sclerenchyma located in the stems around the vascular leaves. तो ये वस्कुलर बंडल्स क्या होते हैं, जैसे अभी हमने पढ़ा जाइलम एंड फ्लोएम, वही आपके जो है वस्कुलर बंडल्स होते हैं, तो उसी के अराउंड आपको ये प्रेजेंट मिलेगा स्क्लेरेनकाइमा, ठीक है। अब मैं आपको कीवर्ड्स बता देता हूँ कि कैसे आपसे एग्जाम में पूछेगा, जो आपको कीवर्ड रटने हैं। अब आप इतना सारा देख के आप काफ़ी सारा काफ़ी कंफ्यूज हो गए होगे कि याद क्या करना है इसमें, ठीक है, क्योंकि काफ़ी सारी चीज़ें लिखी हैं। तो सबसे पहले पैरेन्काइमा में एक कीवर्ड याद रखना है लिविंग सेल्स। ये लिविंग सेल है, पैरेन्काइमा स्क्लेरेनकाइमा आपकी डेड सेल्स हैं, ये ध्यान रखना है पहली बात तो। फिर अगर हम बात करें इनकी लोकेशन में, तो पैरेन्काइमा मोस्टली हर जगह प्रेजेंट है, mainly present in soft plant and outer cortical regions. ये non woody part, non woody जो पार्ट होता है प्लांट में कॉलेनकाइमा वहाँ पे लोकेटेड है, और स्क्लेरेनकाइमा जो आपका जो वुडी पार्ट होता है, हार्ड पार्ट होता है, वहाँ प्रेजेंट होता है। अब ये हार्ड पार्ट में प्रेजेंट है स्क्लेरेनकाइमा, तो जाहिर सी बात है स्ट्रेंथ और टफनेस दे रहा होगा प्लांट को। अगर वुडी पार्ट में, वुडी पार्ट कैसा होता है, टफ होता है, तो कहीं ना कहीं अगर ये वहाँ पे प्रेजेंट है तो टफनेस प्रोवाइड कर रहा होगा, ठीक है, या फिर वाइसे वर्सा। ये नॉन वुडी पार्ट में ये आपका मैकेनिकल सपोर्ट प्रोवाइड करेगा टू लीफ स्टॉक्स, जैसे कि मैकेनिकल सपोर्ट जैसे कि उनको इलास्टिसिटी प्रोवाइड करेगा, ठीक है, उनको जो है थोड़ा सा आप बोल सकते हो फ्लेक्सिबिलिटी प्रोवाइड करेगा, ठीक है। तो यानी कि एक तरह से ये मैकेनिकल सपोर्ट जो कीवर्ड है, या कीवर्ड याद रखना, जैसे पैरेन्काइमा में लिविंग सेल, स्क्लेरेनकाइमा में डेड सेल। यहाँ पे आपको रखना है नॉन वुडी पार्ट कॉलेनकाइमा में, यहाँ पे स्क्लेरेनकाइमा में वुडी पार्ट, ये कीवर्ड है। वुडी पार्ट है तो स्ट्रेंथ प्रोवाइड, टफनेस प्रोवाइड करेगा, स्ट्रेंथ टफ टफन हो गई कि एकदम टफ हो गया, लेकिन फ्लेक्सिबिलिटी कौन प्रोवाइड करेगा, फ्लेक्सिबिलिटी आपको कॉलेनकाइमा प्रोवाइड करेगा। तो यहाँ पे मैकेनिकल सपोर्ट कीवर्ड को याद रखना है, ठीक है। जैसे आपने आ, ये जैसे कि ये पत्ती होती है ना, पत्ती, ठीक है, ये पत्ती होती है, ठीक है, ये इसका डंठल ऐसे करके होता है, ठीक है। तो इसको आप इसको अगर ऐसे मोड़ो, बहुत ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा, तो ये क्या है, फ्लेक्सिबल है, उतना ज़्यादा तुरंत टूटता नहीं, ठीक है। पैरेन्काइमा की बात करें, टेम्प्रेरी सपोर्ट एंड और शेप मेंटेन करता है, ठीक है, it maintains the shape of the plant. और थोड़ा बहुत ही जो है इसका फंक्शन स्टोरेज में भी रहता है, थोड़ा चीज़ों को स्टोरेज करना इसका भी एक फंक्शन रहता है। ये चीज़ आपको कीवर्ड्स याद रखने हैं, क्वेश्चन आएगा तो यहीं से किसी कीवर्ड से आपको क्वेश्चन देखने को मिलेगा, ठीक है। फिर हमने परमानेंट टिश्यूज़ में अब जो तीसरा पार्ट है वो है कंडक्टिंग टिश्यू, वस्कुलर टिश्यू, जो अभी हमने देख चुके हैं। ये जाइलम और फ्लोएम है, दो चीज़ें। अब इतना सारा लंबा चौड़ा चिट्ठा तो बहुत ज़्यादा रटने की ज़रूरत नहीं है। मैंने जाइलम और फ्लोएम के बारे में जो बेसिक डिफरेंस है वो मैंने आपको समझा दिया, बस आपको उतना ही याद रखना। अब ये प्रेजेंट कहाँ होता है, लोकेशन बस इतना देख लो। जैसे जाइलम का लोकेशन होता है in the stem, roots and leaves. Phloem जो आपको प्रेजेंट मिलेगा वो beneath the bark of the tree, जो छाल होता है वहाँ पे आपको देखने को मिलेगा, ठीक है, beneath the bark of the tree. और ये जो है आपको स्टेम्स में देखने को मिलेगा जाइलम। जाइलम आप बोल सकते हो अंदर है, फ्लोएम जो है बाहर है। सिंपल, फ्लोएम आपका फूड ट्रांसपोर्ट करेगा, जाइलम आपका वाटर एंड मिनरल ट्रांसपोर्ट करेगा। फिर यहाँ पे बेसिक सा डिफरेंस दिया हुआ है मेरिस्टेमेटिक और परमानेंट टिश्यू के बारे में। हमने अभी देखा था ना प्लांट टिश्यूज के टाइप्स देखे थे, उसमें मेरिस्टेमेटिक और परमानेंट थे। मेरिस्टेमेटिक में हमने क्या पढ़ा था, एपिकल, इंटरकैलरी और लिटरल मेरिस्टेम्स हमने पढ़े थे। एक चीज़ यहाँ पे मैं यहाँ पे आपको बताना चाहूँगा कि आपको कॉलेनकाइमा को क्लोरेनकाइमा से कंफ्यूज नहीं करना है, ये चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा। क्यों? अभी क्लोरेनकाइमा कहाँ से आ गया? जो पैरेन्काइमा होता है वो दो तरह का होता है। मैं इस, इस चीज़ को पहले तो हटाता हूँ यहाँ से, ठीक है, तो हटाता हूँ यहाँ से। जो आपका पैरेन्काइमा होता है वो दो तरह का होता है। एक तो होता है आपका एरेनकाइमा, क्या होता है, एक होता है आपका एरेनकाइमा और दूसरा होता है क्लोरेनकाइमा। तो एरेनकाइमा आपका प्रेजेंट होता है जहाँ पे एयर होता है, ठीक है, एयर बीच में एयर मॉलिक्यूल्स रहते हैं। और ये आपको मोस्टली जो फ्लोटिंग प्लांट्स है, जैसे फॉर एग्जांपल लोटस है, ठीक है, लोटस यानी जो कमल का फूल है तैरता हुआ है, तो जो आपके तैरते हुए प्लांट्स होते हैं उसमें जो है आपको ये देखने को मिलता है एरेनकाइमा। क्लोरेनकाइमा वो पार्ट होता है जहाँ पे आपको पता है क्लोरोफिल प्रेजेंट होता है, ठीक है, क्लोरोफिल प्रेजेंट होता है और मोस्टली जो ग्रीन पार्ट होता है क्लोरोफिल प्रेजेंट होता है और आपका यहाँ पे फूड जो है बनता है, ठीक है। क्लोरोफिल का जो ग्रीन कलर होता है वो की वजह से होता है, कभी कभी आपसे पूछ लेता है, तो ये मैग्नीशियम की वजह से होता है, ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। तो जो क्लोरेनकाइमा है वो एक पैरेन्काइमा का ही पार्ट है। पैरेन्काइमा दो तरह का, एरेनकाइमा जहाँ पे एयर स्पेसेस देखने को मिलेंगे, ए से एयर और ए से एरेनकाइमा, और क्लोरेनकाइमा जहाँ पे आपको क्लोरोफिल स्टोर मिलेगा, ठीक है। तो फिर से आ जाते हैं अपने ये जो डिफरेंस था मेरिस्टेमेटिक और परमानेंट। तो सिंपल टिश्यू होते हैं, सिंपल और कॉम्प्लेक्स और स्पेशलाइज हो सकते हैं। Component cells are small, spherical and polygonal, उतना इंपॉर्टेंट नहीं, बस देख लो, ठीक है। इंटरसेलुलर स्पेसेस आर एब्सेंट, इसमें इंटरसेलुलर स्पेसेस नहीं होती, इसमें प्रेजेंट होती हैं। Cells grow and divide regularly और दे डू नॉट डिवाइड, ये सबसे मेन इंपॉर्टेंट डिफ्रेंशिएटिंग पार्ट है। अभी अभी मैंने बताया था परमानेंट टिश्यूज़ क्या होते हैं, वो मेरिस्टेमेटिक टिश्यूज़ होते हैं, उनसे बनते हैं जो डिवाइड करना बंद कर दिए हैं, ठीक है। वो मेरिस्टेमेटिक टिश्यूज़ जो डिवाइड करना बंद कर दिए उन्हीं से आपके परमानेंट टिश्यूज़ बनते हैं। तो इसमें परमानेंट टिश्यूज़ में कोई डिवीजन नहीं होता है। अब क्योंकि डिवीजन होता है मेरिस्टेमेटिक में, तभी तो ये ग्रोथ प्रोवाइड करते हैं, तभी तो ये विड्थ प्रोवाइड करते हैं। हमने देखा था ना एपिकल मेरिस्टेम होता है, ठीक है, क्योंकि लेटरल मेरिस्टेम होता है वो आपकी विड्थ प्रोवाइड करता है। क्यों? क्योंकि सेल वहाँ पे आपका सेल ग्रो हो रहा है, डिवाइड हो रहा है, यहाँ पे डिवाइड होना बंद हो गया परमानेंट, तो क्या कर रहा है, स्ट्रेंथ प्रोवाइड करेगा, फ्लेक्सिबिलिटी प्रोवाइड करेगा, स्टोरेज प्रोवाइड करेगा, ठीक है। अभी हमने देखा यहाँ पे हमारे जो प्लांट टिश्यूज़ हैं वो ख़त्म होते हैं और यहाँ से हमारे स्टार्ट होंगे एनिमल टिश्यूज़, ठीक है। तो एनिमल जिस तरह हमने प्लांट टिश्यूज़ को कई सारे पार्ट में बांटा, वैसे हम एनिमल टिश्यूज़ को भी कई सारे पार्ट में यहाँ पे बांटेंगे। तो ये जो आप लोगों का एनिमल टिश्यू वाला टॉपिक है आपका प्लांट टिश्यू से भी काफ़ी ज़्यादा कॉम्प्लेक्स है, ठीक है। आप यहाँ पे देख भी पा रहे होगे और काफ़ी ज़्यादा भी मैं आपको दिखाता हूँ, ठीक है। तो याद करने में आपको काफ़ी प्रॉब्लम आने वाली है, उसका क्या ऑल्टरनेटिव हो सकता है वो भी आपको बताता हूँ। सबसे पहले तो जो प्लांट टिश्यूज़ हैं वो तो आपको अच्छे से याद ही कर लेना, जो मैंने जितना मैंने आपको बताया है सब कुछ नहीं, बट जितना मैंने आपको बताया वो आपको रटा होना चाहिए, बिकॉज प्लांट टिश्यू से थोड़ा ज़्यादा चांसेस रहते हैं क्वेश्चन बनने के। एनिमल टिश्यू से भी आता है, कहाँ से आता है वो भी आपको बता देता हूँ, बट प्लांट एनिमल टिश्यू काफ़ी ज़्यादा कॉम्प्लेक्स है। पहले epithelial tissue, muscular, connective, nervous, neural tissue, ठीक है। फिर एपिथेलियल भी कई सारे पार्ट्स में डिवाइडेड है, simple squamous, stratified squamous, columnar epithelium, ciliated, cuboidal और ग्लैंडुलर, ठीक है। फिर muscle tissue, striated, non striated, cardiac tissue. फिर आपका कनेक्टिव टिश्यू भी तीन तरह का है, कनेक्टिव, सपोर्टिव, फ्लूइड। फिर आपका कनेक्टिव भी एरो एडिपोज, फिब्रस और आपका फिर सपोर्टिव भी कार्टिलेज, बोन्स, फ्लूइड है आपका ब्लड और लिम्फ, ठीक है। तो काफ़ी सारे टाइप्स है, एक एक करके हम लोग देखते हैं। सबसे पहले तो आप ये देख लो कि एपिथेलियल टिश्यू के फंक्शन क्या है, ठीक है। और लोकेशन स्किप करो अभी, लोकेशन हमें एग्जैक्ट जो जिन जैसे सिंपल स्क्वैमस कहाँ है, स्ट्रेटिफाइड स्क्वैमस का वो देखना होगा, बिकॉज ये होल बॉडी है, ठीक है। तो हमें इन पर्टिकुलर पता होना चाहिए कि सिंपल स्क्वैमस कहाँ पे, स्ट्रेटिफाइड स्क्वैमस, बाकी सारी चीज़ें, ठीक है। फंक्शन इसका क्या है, प्रोटेक्शन, एब्जॉर्प्शन, सेक्रेशन और सेंसरी परसेप्शन इसका। भी आपसे सिर्फ उसी का पूछे एपिथेलियल टिश्यूज़ का फंक्शन है, बहुत कम चांसेस हैं, वो ऐसे पूछेगा सिंपल स्क्वैमस एपिथेलियल कहाँ प्रेजेंट है, या फिर कौन सा जो एपिथेलियम आपका इनर लाइनिंग ऑफ स्टोमक में देखने को मिलेगा। तो ऐसे आपसे पूछेगा लोकेशन और उसका फंक्शन, ठीक है। कैरेक्टरिस्टिक आप स्किप कर सकते हो, बहुत ज़्यादा ये इंपॉर्टेंट नहीं होती। मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि हंड्रेड परसेंट चांस है कि ये पूछेगा ही नहीं, ठीक है, क्योंकि हर चीज़ की पॉसिबिलिटी है, बट ये आपका अभी तक एग्जाम में देखने को नहीं मिला तो इसके चांसेस कम है। सिंपल स्क्वैमस की बात करें भी एक्सचेंज होता है किसी चीज़ का, जैसे एल्वियोलाई में आपका एक्सचेंज होता है गैसेस का, वो भी हम देखेंगे, ठीक है, रेस्पिरेशन वाले टॉपिक में। ईसोफेगस हो गया आपका lining of mouth and cheek, यहाँ पे आपको सिंपल स्क्वैमस एपिथेलियम देखने को मिलेगा, इसका फंक्शन आप देख सकते हो, सब्सटेंसेस को ट्रांसपोर्ट करना। फिर स्ट्रेटिफाइड, स्ट्रेटिफाइड का मतलब होता है लेयर, स्ट्रेटिफाइड वर्ड कहाँ से डिराइव हुआ है, स्ट्रेटा से, मतलब लेयर में होना। तो ये आपको पूरी बॉडी सरफेस को कवर करता है, प्रोटेक्ट करता है। जैसे जो हमारी स्किन है ना, वहाँ पे आपको ये देखने को मिलेंगे स्ट्रेटिफाइड स्क्वैमस एपिथेलियम। तो स्किन में क्या है, ये काफ़ी लेयर्स में प्रेजेंट होते हैं, ये इनकी सिर्फ एक लेयर होती है, ये प्रेजेंट होते हैं, मैंने बता दिया लंग, एल्वोलाई, ईसोफेगस में, lining of mouth and cheek. फिर ये आपका जो इनर लाइनिंग होता है स्टोमक का एपिथेलियम, और ये न्यूट्रिएंट्स को एब्जॉर्ब करता है। आपको याद कैसे करना है, स्टोमक में क्या होता है, न्यूट्रिएंट्स का एब्जॉर्प्शन ही तो होता है डाइजेस्टेड फूड का। सीलिएटेड कॉलमनर एपिथेलियम की बात करें, सीलिएटेड ये inner lining of trachea, lungs, respiratory system में देखने को मिलेगा, और इसका the mucus forward to clear it, ठीक है, मानने कि एक तरह से म्यूकस को कंप्रेस करना, इलोंगेट करना, कंप्रेस करना, इलोंगेट करना, ताकि फूड जो है पास ऑन हो सके। फिर आपका क्यूबॉइडल एपिथेलियम, ये लाइनिंग ऑफ किडनी ट्यूब्स में आपको देखने को मिलेगा, और ये आपको एब्जॉर्प्शन में हेल्प करता है, and absorption of useful material from urine before it is passed out. और जो ग्लैंडुलर है, आपको अगर इनको ये प्रेजेंट, आपको इतना पता होगा कि इनका लोकेशन कहाँ पे है, तो फंक्शन आप आसानी से गेस कर सकते हो वहाँ पे एग्जाम में। तो लोकेशन देख लो बस, ठीक है। और ग्लैंडुलर जो आपके ग्लैंड्स होते हैं, जैसे स्टमक, इंटेस्टाइन, पैनक्रियाज, जो ग्लैंड्स होते हैं, वहाँ पे आपको ये देखने को मिलता है ग्लैंडुलर एपिथेलियम, ठीक है। अब आते हैं अगले आपका tissue, connective tissue, consist of a matrix and cells are embedded in it, found in the deeper parts of the body between skin and muscles, organs and keeps them in place, ठीक है। और बेसिक्स यहाँ पे टाइप्स लिखे हुए हैं, ठीक है। तो टाइप्स अगर हम देखें, टाइप्स में सबसे पहला हमारा एरल टिश्यू, जो कि तीन टाइप यानी एरल टिश्यू, एडिपोज टिश्यू और फिब्रस टिश्यू। अगर आप इसको देखो स्किप करना चाहते हो तो कर सकते हो, बिकॉज इससे क्वेश्चन जनरली उतने आते नहीं हैं, बट फिर भी अगर आपको देखना है मैं आपको बता देता हूँ। जैसे made of gelatinous matrix contain cells and irregular arrange fibres, जो लोकेशन है इसका found between skin and muscles around the जो हमारा एडिपोज टिश्यू है, ये cells are fitted with fat globules, ठीक है, जो हमारे इनको फैट सेल्स, फैट टिश्यू बोलते हैं इनको, ठीक है, एडिपोज टिश्यू को फैट टिश्यू बोलते हैं, बस ये ध्यान रखना, ठीक है, एडिपोज फैट टिश्यू, ठीक। Found beneath the skin, around the kidneys and other internal organs, insulates the body and prevents the loss of heat. Fibrous tissue की बात करें, found in spaces between bone and muscles, जो बोन और मसल्स जो स्पेस होती है उसके बीच में फिब्रस टिश्यू आपके मौजूद होते हैं या फिर fibrous tissues. Tendons help to attach muscle to the bones, ligament serve to hold the, अभी जो फिब्रस टिश्यू कनेक्टिव टिश्यू वो दो तरह के हैं, लिगामेंट और टेंडन, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। लिगामेंट किस किस को कनेक्ट करता है, टेंडन किस किस को कनेक्ट करता है। देखो एक कनेक्ट करता है मसल्स को बोन के साथ और एक करता है बोन्स को बोन्स के साथ। अब कौन करता है लिगामेंट की टेंडन, याद कैसे रखेंगे, यहाँ पे लगा दो टी, ठीक है, एम टी बी, ये टेंडन करता है मसल को बोन के साथ, एम टी बी, आपका चैनल का नाम तो सुना ही होगा ना, एम टी वी सुना ही होगा आपने पक्का, है ना। तो एम टी वी है, वैसे ही आप एम टी बी याद कर लो, एम टी बी, ये हो गया आपका बीच में टेंडन और ये किसको कनेक्ट कर रहा है, बोन के साथ, और जो दूसरा वाला हो जाएगा अपने आप लिगामेंट हो जाएगा, ठीक है, यानी लिगामेंट कनेक्ट करता है बोन टू बोन को। इतनी चीज़ आपको याद रखनी है। फिर आ जाती है आपकी मसल टिश्यूज, तो ये आपके तीन है, स्ट्रिएटेड, नॉन स्ट्रिएटेड और कार्डियक मसल्स, ठीक है। इसकी कैरेक्टरिस्टिक, लोकेशन और फंक्शन आप देख सकते हो। आपका जो स्ट्रिएटेड है found attach to the bones, और जो नॉन स्ट्रिएटेड है found in the uterus, tract, urinary bladder. Cardiac अगर हम बात करें, found only in the walls of the heart, क्योंकि नाम ही है कार्डियक। फिर इसके बाद हमारा लास्ट टिश्यू है नर्वस और न्यूरल टिश्यू। इसकी आप कैरेक्टरिस्टिक, लोकेशन और फंक्शन देख लो। इसके कोई टाइप वाइप हमें नहीं याद रखने की जरूरत है, कोई टाइप आपसे इससे नहीं पूछेगा एग्जाम में, बस ये देख लो कैरेक्टरिस्टिक, लोकेशन, फंक्शन। न्यूरल और नर्वस टिश्यू तो made up of elongated cell called neurons. कहाँ प्रेजेंट होगा? ब्रेन में प्रेजेंट होगा, spinal cord, nerves, messages from brain to different part of the body and vice versa, यानी कि ब्रेन से जो मैसेज है उसको कम्युनिकेट करना, ये इनका इन टिश्यूज़ का फंक्शन होता है, सिंपल। एंड ये चैप्टर भी हमारा खत्म होता है। काफ़ी कॉम्प्लेक्स चैप्टर था, मुश्किल चैप्टर था, काफ़ी सेलेक्टिव रीडिंग इसमें करने की आपको ज़रूरत है। अब आ जाते हैं अगले आ, अगले और आखिरी टॉपिक में जो हमारा है लाइफ प्रोसेसेस। इसमें हम तीन चीज़ें पढ़ेंगे। एक तो हो गया आपका रेस्पिरेटरी सिस्टम, फिर आपका हो गया डाइजेस्टिव सिस्टम और एक्सक्रीटरी सिस्टम। तो ये तीन हम अपना पढ़ेंगे, ठीक है। सॉरी, रेस्पिरेटरी, नर्वस सिस्टम और आपका एक्सक्रीटरी। डाइजेस्टिव सिस्टम से आपके क्वेश्चन नहीं पूछा था, इस वजह से हम इसको नहीं पढ़ेंगे, ठीक है। सबसे पहले हमारा रेस्पिरेशन यानी कि श्वसन तंत्र दो तरह का है, एरोबिक एंड एनारोबिक। अब इसमें क्या क्या याद रखना है, it happens in presence of oxygen. Anaerobic होता है एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन में, ये माइटोकॉन्ड्रिया में होता है, ये आपका साइटोप्लाज्म में होता है। एंड प्रोडक्ट्स इसमें carbon dioxide and H two होते हैं, वाटर होते हैं, और एनारोबिक में एंड uh, जो प्रोडक्ट्स होते हैं अल्कोहल एंड लैक्टिक एसिड होता है। और रेस्पिरेशन की बात करें, ये इसमें ज़्यादा एनर्जी रिलीज होती है और एनारोबिक में आपकी कम एनर्जी रिलीज होती है। कभी-कभी आपसे पूछ लेता है कि अगर कोई एथलीट है या फिर कोई एक्सरसाइज करके आ रहा है तो उसमें किस कौन सा फॉर्म होगा रेस्पिरेशन का, तो उसमें एनारोबिक फॉर्म ऑफ रेस्पिरेशन होता है और उसमें आपका लैक्टिक एसिड रिलीज होता है। तभी यही कारण है कि मसल्स जो है फटीग हो जाती हैं, थकावट महसूस होती है, ठीक है, क्योंकि वहाँ पे उसके इसमें एनारोबिक रेस्पिरेशन होता है। फिर हमारा है यहाँ पे वॉइस बॉक्स किसे बोलते हैं, तो लैरिंग्स को बोलते हैं, ठीक है। पूरे रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में आपका लैरिंग्स जो है उसको वॉइस बॉक्स बोलते हैं। लैरिंग्स और ब्रोंकाई दो पार्ट होते हैं, उनको कौन कनेक्ट करता है, तो ट्रैकिया कनेक्ट एक्सचेंज ऑफ गैसेस कहाँ पे होता है, तो ये आपका एल्वियोलाई एक पार्ट होता है, वहाँ पे एक्सचेंज ऑफ गैसेस होता है, ये चीज़ आपको याद रखनी है। अब आते हैं रेस्पिरेशन इन प्लांट्स। तो यहाँ पे अभी हमने देखा कि ह्यूमंस में आपका जो एक्सचेंज ऑफ, अ, गैसेस है वो एल्वियोलाई में होगा, बट प्लांट्स में अगर हम बात करें जो गैसेस एक्सचेंज है वो आपको स्टोमेटा में होगा, ठीक है। गैसीय जो विनिमय है आपका स्टोमेटा में होगा, जहाँ पे आपको पोर्स भी देखने को मिलते हैं, ठीक है। अगला हमारा सर्कुलेटरी सिस्टम। सर्कुलेटरी सिस्टम यानी संचार प्रणाली, इसमें हार्ट, आर्टरीज एंड वेन्स और ब्लड एंड लिम्फ के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। पंपिंग ऑर्गन हार्ट है हमारा, आर्टरीज एंड वेन्स यानी कि धमनियाँ, ब्लड एंड लिम्फ यानी कि रक्त व लसिकाएं। Human heart has four chambers, ये हम लोग देख चुके हैं, जैसे हमने, अ, पहले देखा था जो अपना जब हमने, अ, ऑर्गेनिजम्स को डिफ्रेंशिएट किया था, कैटेगराइज किया था, क्लासीफाई किया था, वहाँ पे हमने देखा था ह्यूमन जैसे कि हमारा जो, अ, बर्ड्स होती हैं उनके भी फोर, अ, हार्ट चैम्बर होते हैं, जो हमारे रेप्टाइल्स होते हैं उनके क-, अ, कितने हार्ट चैम्बर होते हैं, उनके यूजुअली जो थ्री होते हैं, बट हमने उसमें क्रोकोडाइल एक्सेप्शन देखा था, उसका फोर अ, चैम्बर्ड हार्ट होता है। सबसे ज़्यादा अगर हम देखें तो जो कॉकरोच होता, होता है उसके तेरह चैम्बर का हार्ट होता है, लेकिन हमारा होता है चार चैम्बर का। जैसे कि यह हुआ हमारा हार्ट, वैसे तो ट्रायंगुलर शेप में होता है, बट यहाँ पे ऐसे हम समझ सकते हैं left auricle, right auricle, left ventricle, right ventricle, ऐसे तो चार चैम्बर्स होते हैं, ठीक है। ह्यूमन हार्ट जब कॉन्ट्रैक्ट करता है तो उसको बोलते हैं सिस्टोल, और जब रिलैक्स करता है तो उसको हम बोलते हैं डायस्टोल। जो ब्लड प्रेशर है उसको हम मेजर करते हैं स्फिग्मोमैनोमीटर से, और जो ब्लड है एक कनेक्टिव टिश्यू यानी संयोजी ऊतक है, ये सॉलिड कंपोनेंट ऑफ ब्लड है आपका कॉर्पसल। पूछा कि ब्लड का सॉलिड कंपोनेंट क्या होता है तो कॉर्पसल होता है। ब्लड में और कौन कौन से पार्ट होते हैं, इसमें कॉर्पसल्स में आपका आरबीसी, डब्ल्यूबीसी और प्लेटलेट आएंगे, तीन कैटेगरी में इसको हम डिवाइड करेंगे सॉलिड कंपोनेंट को। आरबीसी जो होता है ये आपका ओ टू और सी ओ टू को कैरी करता है और ये बोन मैरो में जो है प्रोड्यूस होता है। कहाँ प्रोड्यूस होता है? बोन मैरो में, ये आपको पता होना चाहिए। और ये ओ टू और सी ओ टू को कैरी करता है और ये हीमोग्लोबिन कंटेन करता है, ये भी आपको पता होना चाहिए। ये आपका हीमोग्लोबिन कंटेन करता है और हीमोग्लोबिन का कलर रेड होता है, क्यों होता है? Due to presence of a chemical called haem, और हीम में आपको देखने को मिलता है मेटल आयरन। जैसे कि हमने देखा था जो पत्तियों का रंग हरा होता है due to presence of magnesium metal, वैसे इनका जो खून का रंग लाल होता है due to presence of iron metal. इनका लाइफ स्पैन एक सौ बीस से एक सौ चालीस दिन का होता है अप्रॉक्स। और डब्ल्यू बी सीज की अगर हम बात करें वाइट ब्लड सेल्स, तो ये हमारे डिफेंस मैकेनिज्म प्रोवाइड करती हैं अगेंस्ट जर्म्स और एंटीबॉडीज़ प्रोड्यूस करती हैं। एंटीबॉडीज़ के बारे में हम लोग पढ़ चुके हैं, जो डिजीज़ वाला चैप्टर पढ़ा था। डब्ल्यू बी सी में बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखना है, ये डिफेंस मैकेनिज्म यानी कि डिफेंस प्रोवाइड करती हैं जर्म्स से, ठीक है, ये ध्यान रखना है आपको। और इनका लाइफ स्पैन होता है तेरह से ब्लड क्लॉटिंग यानी कि आपका जो खून का थक्का होता है वो जमने में मदद करते हैं। और हमारा कौन सा विटामिन होता है जो ब्लड क्लॉटिंग में हेल्प करता है, तो विटामिन के, ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। विटामिन जब हम लोग प्रीवियस ईयर पेपर को सॉल्व करेंगे तो वहाँ पे हम लोग सारी चीज़ें देख लेंगे कि, अ, विटामिन के सोर्स क्या होते हैं और कौन केमिकल नेम क्या होता है, को-, किसकी कमी से क्या डिजीज़ होती है, ठीक है। प्ला-, प्लाज्मा की बात करें, ये आपका लिक्विड कंपोनेंट होता है ब्लड का और येलो कलर का फ्लूइड होता है और नाइन्टी परसेंट इसमें जो है वाटर होता है। जब आपने देखा होगा कोविड के टाइम पे काफ़ी ज़्यादा हो गई थी और प्लाज्मा आपने देखा होगा जो, अ, पैकेट्स होते थे उसमें येलो कलर का फ्लूइड होता था, ठीक है। तो नाइन्टी परसेंट जो है इसमें आपका वाटर होता है, एच टू होता है। अब आते हैं टाइप ऑफ ब्लड वेसल। तो जो ब्लड वेसल है कितने टाइप्स तरह के दो टाइप्स की होती हैं, आर्टरीज और वेन्स, धमनियाँ व नसें। जो आर्टरीज होती है, धमनियाँ होती हैं, वो ऑक्सीजनेटेड ब्लड को कैरी करती हैं, वो ब्लड जिसमें ऑक्सीजन प्रेजेंट होता है, और वेन्स जो कि नसें होती हैं, दे कैरी डीऑक्सीजनेटेड ब्लड। कहाँ से कहाँ? अब देखो हार्ट क्या करता है, एक तरह से सकता हूँ कि इसमें ब्लड है, ब्लड प्योरीफाई हो रहा है, और ये जो आर्टरीज हैं ये ऑक्सीजनेटेड ब्लड क्या है, प्योरीफाइड ब्लड है जो हमारे डिफरेंट पार्ट्स ऑफ बॉडीज़ को चाहिए, ठीक है। तो ये हार्ट जो है हमारा प्योरीफाई कर दिया, तो अब ये आर्टरीज जो है ले लेके डिफरेंट बॉडी पार्ट्स के पास जाएंगे, ये लो तुम भी लो, तुम भी लो, तुम भी लो। कैसा ऑक्स-, कैसा ब्लड आएगा, डीऑक्सीजनेटेड आएगा। तो वेन्स जो है डीऑक्सीजनेटेड कैरी करके लाएंगी, हार्ट उसको ऑक्सीजनेटेड बना देंगे और आर्टरीज उसको कैरी करके, दोनों में ही एक्सेप्शन है। अगर आर्टरी के आगे पल्मोनरी लग जाए या फिर वेन के आगे पल्मोनरी लग जाए तो चीज़ें उल्टी हो जाती हैं। पल्मोनरी आर्टरी जो है डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को कैरी करता है और पल्मोनरी वेन ऑक्सीजनेटेड ब्लड को कैरी कर सकता करता है। कहाँ से कैरी करता है? लंग्स से हार्ट तक में। और ये जो है डीऑक्सीजनेटेड कैरी करता है हार्ट से लंग्स में, ये ध्यान रखना। दोनों के एक्सेप्शन है पल्मोनरी और पल्मोनरी वेन, और ये कहाँ से कहाँ कैरी करते हैं ये तो तुम्हें याद होगा, ऑक्सीजनेटेड वाला याद हो जाएगा कि हार्ट से डिफरेंट बॉडी पार्ट ऑक्सीजनेटेड और डिफरेंट बॉडी पार्ट से heart, vein simple. But pulmonary artery जो आपका डीऑक्सीजनेटेड ब्लड कैरी करती है। अब आते, आज देख लेते हैं ट्रांसपोर्टेशन प्लांट्स में कैसा होता है। तो ये हम देख चुके हैं जाइलम फ्लोएम के थ्रू होता है। अब यहाँ पे इसके बारे में डीप में हम नहीं देखेंगे क्योंकि हम देख चुके हैं। ट्रांसपिरेशन से गटेशन, गटेशन आपका रात में प्रोसेस होता है जिसके थ्रू। अब इसी, इसी पे एक क्वेश्चन पूछा गया था आपके एनडीए एग्जाम में या फिर cds में, आई डू नॉट रिमेंबर, कि अगर हम एक दो तीन लीव्स ली, हमने तीन लीव्स ली, एक को ऊपर से ग्रीस कर दिया, एक को नीचे से ग्री-, ग्रीस कर दिया और एक को दोनों जगह से ग्रीस कर दिया, तो कौन सबसे जल्दी ड्राई हो जाएगी, ठीक है, या फिर ड्राई नहीं होगी, ऐसा कुछ क्वेश्चन। नीचे होता है स्टोमेटा, और स्टोमेटा में ही जहाँ पे होता है वहाँ पे उसी के थ्रू होता है आपका ट्रांसपिरेशन। स्टोमेटा के थ्रू ट्रांसपोर्टेशन, ट्रांसपोर्टेशन होता है, स्टोमेटा नीचे पार्ट होते हैं, प्रेजेंट होते हैं। तो अगर लॉस ऑफ वाटर होगा नहीं, अगर हम उसकी ग्रीसिंग कर देंगे तो लॉस ऑफ वाटर, क्योंकि स्पेसेस फिलअप हो जाएंगे तो लॉस ऑफ वाटर होगा नहीं। अगर लॉस ऑफ वाटर होगा नहीं तो ये ज़्यादा टाइम तक हरी रहेगी, ठीक है। और जो बिल्कुल भी ग्रीस नहीं की गई ना तो ऊपर से ना तो नीचे से, वो सबसे ज़्यादा, ये हम लोग प्रीवियस ईयर सॉल्व करेंगे तो वहाँ पे देखेंगे, ठीक है। आगे देखते हैं हम एक्सक्रीशन सिस्टम। एक्सक्रीशन सिस्टम उत्सर्जन प्रणाली, यानी कि हमने सारा चीज़ें डाइजेस्ट करने के बाद हम चीज़ों को एक्सक्रीट करते हैं टॉयलेट जाके, तो क्या क्या कैसे उसमें चीज़ें इन्वॉल्व होती हैं। सबसे पहले किडनी, ये होता है, इसका किडनी फंक्शनल यूनिट होता है नेफ्रॉन, जो कि अभी मैंने आपको बता रखा है। Which artery brings oxygenated blood to kidney, ऑक्सीजन ब्लड कैरी करते हैं किडनी तक, उसका नाम है रीनल आर्टरी। और ऐसे रीनल वेन है जो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को ले जाती है फ्रॉम किडनी टू हार्ट, ये ध्यान रखना है आपको। हीमोडायलिसिस क्या होता है? तो haemodialysis is a process of purifying blood. आपने सुना होगा कि जिसकी किडनी खराब हो जाती है तो वो हीमोडायलिसिस के लिए जाते हैं, क्योंकि जो प्योरीफिकेशन, ब्लड का प्योरीफिकेशन वाला काम है वो नहीं कर पाती किडनी, इसी वजह से आर्टिफिशियल तरीके से इसको करना पड़ता है थ्रू हीमोडायलिसिस, हीमोडायलिसिस। अच्छा, आर्टिफिशियल हार्ट क्या होता है? जिन, जिसका हार्ट काम करना बंद करता है तो उसको हम बोलते हैं पेस मेकर, ध्यान रखना है, आर्टिफिशियल हार्ट होता है हमारा पेस मेकर। प्लांट्स में, एनिमल्स में यानी कि ह्यूमंस में क्या कैसे होता है? एल्वियोलाई में आपका एक्सचेंज ऑफ गैसेस होता है, वैसे आपका प्लांट में जो है ये स्टोमेटा में होता है, ये आपको ध्यान रखना है। और यहाँ पे हमारा ये चैप्टर भी होता है खत्म। अब आपको करना क्या है, ये नोट्स आपको मिल जाएंगे परमार अकेडमी एप्लीकेशन पे, और उसके अलावा डाउनलोडेबल फॉर्म में आपको मिल जाएंगे। ये स्टूडेंट बोल रहे थे कि ये हमसे वहाँ पे डाउनलोड नहीं होते, तो Telegram पे आप प्रोवाइड कर दो। तो मैं फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो के तीनों के लेक्चर आपको प्रोवाइड करवा दूंगा, आप इनको रिवाइज करते रहें। और अब हमारा चालू हो जो इक्का दुक्का चैप्टर बाकी वो मैं आपको करवा दूंगा, ठीक है। इसी